Hello everyone, मैं हूं Bhumika Chauhan और आज का ये वीडियो है टेंसेस के ऊपर। आज के इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट टेंस जो है वो करेंगे। प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर कहाँ कहाँ पर यूज होते हैं, फॉर्मूलाज क्या क्या होते हैं, एक्सेप्शंस क्या क्या होते हैं, ट्रांसलेट कैसे कर सकते हैं किसी भी एक सेंटेंस को हिंदी से इंग्लिश में। अब हमेशा हर एक बच्चा मुझे लगता है कि टेंस से बहुत ज्यादा जूझता रहता है, ठीक है, उसको काफी ज्यादा डर लगता रहता है। मैंने छोटे से छोटे लेकर बड़े से बड़े बच्चे तक को या बड़े से बड़े इंसान को टेंसेस से डरता हुआ देखा है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम वो सारा डर जो है वो बिल्कुल खत्म कर देंगे। सारे रूल्स को हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, हम जानेंगे कौन से टेंस में कब क्या यूज होता है, ठीक है। सो, uh, आपसे अगर मैं पूछूं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि आपके अकॉर्डिंग टेंस क्या है। देखो मेरे अकॉर्डिंग या हम सभी के अकॉर्डिंग, ग्रामर के अकॉर्डिंग जो टेंस होता है वो और कुछ नहीं होता, केवल जो वर्ब होती है ना हमारी, वर्ब का एक ऐसा रूप होता है, एक ऐसा फॉर्म होता है जो हमें क्या बताता है, क्या बताता है किसी भी सेंटेंस में वर्ब का वो फॉर्म जो हमें ये बताए कि जो भी एक्शन हुआ है उसका टाइम क्या है, या फिर जो भी एक्शन या इवेंट हुआ है उसका स्टेट क्या है। ये दोनों चीजों के बारे में बात की जाती है। तो टेंस बेसिकली कुछ नहीं है, सेंटेंस के अंदर वर्ब का वो फॉर्म है जो हमें ये बताता है कि एक्शन का टाइम क्या है, प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है, और उसका स्टेट क्या है। ये बात हमें क्लियर हो गई, और कुछ भी नहीं है टेंस। अब तीन भागों में इसको बांट दिया गया है, तीन टाइप्स में इसको बांट दिया गया है। किस किस टाइप में बांटा गया है बेटा? आपको एक तो पता है प्रेजेंट, जिसमें हमें हमेशा खुश रहना चाहिए क्योंकि ये अपने आप में तोहफा है। प्रेजेंट, प्रेजेंट मतलब तोहफा, राइट। पास्ट, अब भाई साहब भूतों से तो सबको ही डर लगता है और पास्ट भी सबका डरावना ही होता है, इसलिए इसे हमेशा भूल जाना चाहिए। और बात करें फ्यूचर की तो हमेशा इसको लेकर हम चिंतित रहते हैं, इसको लेकर हम हमेशा टेंशन में रहते हैं, तो इसकी टेंशन भूलकर केवल प्रेजेंट में हार्डवर्क करना चाहिए, जिससे फ्यूचर जो है वो अपने आप ही मस्त और जबरदस्त हो जाएगा। सो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर इस तीन में बांटा हुआ है। हिंदी में अगर हम बोलें तो वर्तमान, भूत और भविष्य, ठीक है। अब इन तीनों में अपने आप में ही चार चार टाइप्स में इनको बांट दिया गया है। अब जो चार टाइप्स में इनको बांटा गया है ना बेटा, एक आपको मिलेगा इनडेफिनिट, दूसरा आपको मिलेगा कॉन्टिन्यूअस, तीसरा बेटा जी आपको मिलेगा परफेक्ट और चौथा आपको मिलेगा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अब ये बात तो सभी को पता होगी, नहीं पता तो अभी पता चल गई कि मैम आखिरकार क्या है ये indefinite continuous, perfect, perfect continuous. यार हम दिन रात इतनी बातें करते हैं, जो भी हमारा काम है वो प्रेजेंट में भी चार टाइप से हो सकता है। मतलब जो भी एक्शन हो रहा है वो प्रेजेंट में भी चार टाइप से हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं पढ़ता हूं, मैं सोता हूं, मैं खाता हूं, मैं पीता हूं, मैं खा रहा हूं, मैं सो रहा हूं, मैं पी रहा हूं, मैं डांस कर रहा हूं, मैं क्लास ले रही हूं। अब मैंने खा लिया है, मैंने पी लिया है, मैं सो लिया हूं, मैं क्लास ले चुकी हूं, या फिर मैं दो घंटे से क्लास ले रही हूं, मैं तीन घंटे से डांस कर रहा हूं, मैं चार दिन से पढ़ाई कर रहा हूं। सब में आपने देखा है, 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 है आया, लेकिन इन सभी तरीके के सेंटेंसेस को बनाने का तरीका अलग है। सेम ऐसे ही पास्ट में होता है और सेम ऐसे ही फ्यूचर में होता है। अब ये बात तो हमें समझ में आ गई कि हमें हर एक टेंस के इन चार टाइप्स को पढ़ना पड़ेगा, लेकिन बच्चों हमें एक और चीज पढ़नी पड़ेगी, और वो क्या? वो ये है कि हर एक टाइप में अलग-अलग टाइप के सेंटेंसेस होते हैं। जैसे कि एक बात है जो कि पॉजिटिवली बोली गई है, जैसे I am doing my homework, मैं अपना होमवर्क कर रहा हूं। अब अगर मुझे बोलना है कि मैं अपना होमवर्क नहीं कर रहा हूं, आप कैसे बोलेंगे? I am not doing my homework. Not लगा दिया हमने। क्या मैं अपना होमवर्क कर रहा हूं, ये भी अलग तरीके का सेंटेंस हो गया। क्या मैं अपना होमवर्क नहीं कर रहा हूं, ये भी अलग तरीके का सेंटेंस हो गया। मैं अपना होमवर्क क्यों कर रहा हूं, ये भी अलग तरीके का सेंटेंस हो गया। मैं अपना होमवर्क क्यों नहीं कर रहा हूं, ये एक अलग तरीके का सेंटेंस हो गया। जी हाँ, तो ये जितने भी टाइप के सेंटेंसेस मैंने अभी बोले, इनको बनाने के भी अलग-अलग रूल्स होते हैं। तो सुन के डरना बिल्कुल भी नहीं है, केवल एक काम करना है और वो है इस सेशन को कंप्लीट देखना है। हम प्रेजेंट से स्टार्ट करेंगे, आप देखना हमें present tense कवर करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन present tense हम एक बार जब कवर कर लेंगे तो हमें ऑलमोस्ट 60 टू 70% चीजें समझ में आ जाएंगी। तो फ्यूचर और पास्ट हमारे लिए ऑटोमेटिकली आसान हो जाएगा। ये बात हमें क्लियर हो गई। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस दिखाना होगा इस वीडियो के लिए, और अगर हम इतने सारे लेक्चर्स को केवल एक लेक्चर में कंप्लीट कर रहे हैं तो पेशेंस तो बहुत ज्यादा जरूरी है। सो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। आपके सामने अब मैं एक चार्ट दिखा रही हूं और ये जो आपको चार्ट दिख रहा है इसके अंदर मैंने सारी चीजें लिखी हैं। सबसे पहली बात present, then past and then future. अब मैं सबसे पहले एक चीज बताना चाहूंगी और वो ये, हमें एक सेंटेंस को पहचानना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं कि एक्शन जो है उसका स्टेट क्या है या फिर उसका टाइम क्या है। अब हमें टाइम कैसे पता चलेगा? रहा है, रहा था, रहेगा, है ना, जाता है, जाता था, जाएगा। हमें उसको पहचानना पड़ेगा। सेंटेंस किस तरीके से एंड हो रहा है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तभी आप उस टेंस के रूल्स जो हैं वो लगा पाएंगे उस सेंटेंस में, राइट? आइए देखते हैं। सबसे पहले जैसे हमने प्रेजेंट की बात की तो प्रेजेंट, इनडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ये चारों की बात यहां पर होगी। जब बात इनडेफिनिट की हो रही है तो आपके सेंटेंस के एंड में क्या आएगा वो मैंने यहां लिखा हुआ है। तो इस क्लास का एक प्रॉपर पीडीएफ मैं आपको अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगी, जिसकी मदद से आपको ये सारी स्लाइड और ये सारी टेबल्स मिल जाएंगी। आप इनका प्रिंट आउट निकलवा लो, ठीक है, या फिर आप इनको अपनी कॉपी में बना लो, बना के एक चार्ट पर अपने कमरे में चिपका लो, कुछ भी कर लो, क्योंकि रोजाना जब उस पर नजर पड़ेगी तो बेटा कुछ तो कुछ याद हो ही जाएगा, राइट? तो सबसे पहले बात करते हैं प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस की। मैं स्टार्टिंग में ही आपको एक बार सारा ओवरव्यू दे रही हूं, उसके बाद हम एक एक करके हर एक टेंस को अलग-अलग पढ़ेंगे। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना और समझने की भी कोशिश करना, ठीक है। चलिए, प्रेजेंट अगर इनडेफिनिट की हम बात करें तो उसकी पहचान होती है ता है, ते है, ती है, ता हूं। क्लियर? इसकी और भी पहचानें होती हैं जो हम इसको सेपरेटली पढ़ेंगे, तब मैं आपको बताऊंगी। इसमें हेल्पिंग वर्ब यूज होती है डू और डज। हेल्पिंग वर्ब यूज होती है डू और डज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस। अब ये कब होता है? डू और डज हमेशा होता है नेगेटिव, इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव नेगेटिव या फिर डबल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में, ठीक है। अगर सिंपल सेंटेंस है तो केवल आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगा देंगे। अब कब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाना है और कब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस नहीं लगाना है, ये भी एक गुत्थी है जो हम सुलझाएंगे, ठीक है। उसके बाद बारी है कॉन्टिन्यूअस की। कॉन्टिन्यूअस से तो हमें पता चल ही रहा है कि कोई एक काम ऐसा है जो लगातार चल रहा है, कॉन्टिन्यूएशन में चल रहा है, राइट? सो देखिए, रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूं।
कॉन्टिन्यूअस के अंदर चाहे वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हो, चाहे पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो, चाहे फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस हो, एक बात देखिएगा, कॉन्टिन्यूअस टेंस में यहाँ पर भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है, यहाँ पर भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है और यहाँ पर भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी है। तो ये एक पैटर्न है जो हमें समझना होगा, ठीक है। सो इसमें यूज होता है इज एम आर और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। उसके बाद आता है परफेक्ट, दैट इज चुका हूँ, मैं ये काम कर चुका हूँ, मैं खाना खा चुका हूँ, मैं नहा चुका हूँ, राइट। हैज और हैव का इसमें यूज होता है और उसके साथ लगती है वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब चाहे प्रेजेंट परफेक्ट हो, चाहे पास्ट परफेक्ट हो, चाहे फ्यूचर परफेक्ट हो, तीनों में ही वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। ये बात भी क्लियर हो गई हमें। देखो वर्ब की फॉर्म्स तो ऐसे ही याद हो गई है ना, कि भाई चाहे कॉन्टिन्यूअस प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, सब में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। अगर परफेक्ट हो, चाहे प्रेजेंट परफेक्ट, चाहे पास्ट परफेक्ट, चाहे फ्यूचर परफेक्ट, तीनों में ही वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो देखिए पढ़ते पढ़ते हमें अभी छह, छह टाइप्स के वर्ब के फॉर्म्स तो याद भी हो गए, हो गए ना, वेरी नाइस। अब बारी आती है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की। अरे भाई परफेक्ट भी आ गया और कॉन्टिन्यूअस भी आ गया मैम, अब हम क्या करेंगे? कुछ नहीं, यहाँ पर जो चलेगी वो चलेगी कॉन्टिन्यूअस की। जैसे हमने कॉन्टिन्यूअस टेंस के अंदर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाया था, वैसे ही हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में भी, अब चाहे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो या फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो, सभी में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आप देख सकते हैं हम क्या लगाएँगे, आईएनजी लगाएँगे। क्लियर हो गई ये बात? मैं सभी चीजें बोर्ड पर लिखकर इसलिए लाई हूँ ताकि आपको एक प्रॉपर क्लियर व्यू मिल सके और आपको सारी चीजें एक साथ समझ में आ सके। क्लियर? सो इसकी जो पहचान होती है उसमें भी लिखा हुआ है रहा है, रही है, रहे हैं, लेकिन आपने देखा यहाँ लिखा है समय से। फॉर एग्जाम्पल मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, से रहा हूँ, से रही हूँ। जब टाइम मेंशन कर दिया जाए ना कि वो जो काम है वो कितने समय से चल रहा है या कितने समय से चल रहा था या कितने समय से चल रहा होगा, ये सभी चीजें परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में आती हैं। किसमें आती हैं? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में आती हैं। Very nice. अब फ्यूचर चाहे इनडेफिनेट हो, चाहे प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, सब में आप देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहाँ पर भी एक बार को तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, वैसे वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है, एंड देन अगेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। सो वर्ब की फॉर्म्स आपको याद हो गई।
प्रेजेंट इनडेफिनिट में या पास्ट इंडेफिनिट में या फ्यूचर इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग रही है। केवल पास्ट इंडेफिनिट के पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी, वो पढ़ेंगे जब समझ में आ जाएगा। अगर बात कॉन्टिन्यूअस की हो तो सभी में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। अगर बात परफेक्ट की हो तो सभी टेंसेस में, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है ये मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म है। मेन वर्ब मतलब जो मेन एक्शन हो रहा है वो, ठीक है, इसे हिंदी में मुख्य क्रिया भी बोलते हैं। जैसे मैं चल रहा हूं तो जो चलना है वो मेन एक्शन है, मैं पढ़ा रही हूं तो जो पढ़ाना है वो मेन एक्शन है, ठीक है, वेरी नाइस। उसके बाद पास्ट इंडेफिनिट का पहचान होती है ता था, ती थी, ते थे, आया, गया, रोया, सोया, ली, दी, की, इस तरीके के सेंटेंसेस। डिड लगता है इसमें और डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। डिड हेल्पिंग वर्ब का यूज इसमें कब होता है? जब हमें सेंटेंस को नेगेटिव या फिर इंटेरोगेटिव या फिर इंटेरोगेटिव नेगेटिव ऐसे कुछ बनाना हो। सिंपल सेंटेंस में केवल वर्ब की सेकंड फॉर्म लग रही है, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस की पहचान है रहा था, रही थी, रहे थे, एज यूजुअल आपको पता होगा। वॉज वर इसमें हम लगाते हैं। अभी आप सभी को ये मैं अलग-अलग भी पढ़ाऊंगी, ये मैं शुरुआत में एक ओवरव्यू दे रही हूं जिससे आपको एक स्टार्ट मिल जाएगा, ठीक है, कि हाँ एटलीस्ट आपको कुछ तो पता है इन सब चीजों के बारे में। परफेक्ट जो होता है वो होता है चुका था, चुकी थी, चुके थे, लिया था, दिया था, ली थी, दी थी, की थी, इस तरीके के सेंटेंस जिसके अंदर हम हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, ठीक है। और ये यस, एक बार इसको क्लीन कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। उसके बाद आता है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के अंदर बेटा जी से रहा था, से रही थी, से रहे थे, मैं दो घंटे से पढ़ रहा था, हैड बिन और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। ये बात क्लियर हो गई हमें, वेरी नाइस। अब आता है फ्यूचर गागेगी, right, will shall then verb की फर्स्ट फॉर्म। इससे रिलेटेड भी एक बहुत अमेजिंग चीज आगे आने वाली है, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस टेंस जो है रहा होगा, रही होगी, ऑब्वियसली इसमें लगेगा will be, shall be. Perfect चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, will have, shall have. Have add कर दिया हमने और कुछ नहीं किया, जैसे परफेक्ट में यहां कर रहे थे has have, that's it. Perfect continuous रहा होगा, अब इसमें भी टाइम आ जाएगा, इसमें भी टाइम आ जाएगा, जैसे इसमें भी टाइम आया, से रहा था, से रही थी, वैसे ही इसमें भी टाइम आ जाएगा, से रहा होगा, से रही होगी। वो कल दो घंटे से पढ़ाई कर रहा होगा, समझे? समझे या नहीं समझे? बिल्कुल समझे। जैसे आज हम दो घंटे के अंदर इस टॉपिक को एकदम खत्म कर देंगे। राइट right. चलिए, अब ये मैं आशा करती हूँ कि आपको एक मिल गया है। आप सभी इसे अपने एक चार्ट पर बनाइए और अपने रूम में लगा लीजिए, मजा आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं डब्ल्यू एच फैमिली की। इसके बारे में भी आपका जानना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसका भी आपको बहुत काम आने वाला है। डब्ल्यू एच फैमिली क्या होती है? ये वो वर्ड्स होते हैं जिन्हें हम क्वेश्चन पूछने के लिए यूज करते हैं और जो डब्ल्यू और एच से स्टार्ट होते हैं। सो डब्ल्यू और एच फैमिली इसीलिए बोलते हैं कि जो डब्ल्यू और एच से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स हैं जो क्या करते हैं, क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस में काम आते हैं। क्या, क्यों, कब, कैसे, कहां, कौन, वैसे सेंटेंसेस जैसे what, why, when, where, how, which, who, whom, whose. ये बात हमें क्लियर हो गई, राइट? सो व्हाट क्या, वाई क्यों, व्हेन कब, वेयर कहां, हाउ कैसे, विच कौन सा, हु कौन, हुम किस से, हुज किस का। क्लियर है? डब्ल्यू एच फैमिली के बारे में पता चल गया। इन सभी का यूज हम कहाँ करेंगे, जब हम कैसे सेंटेंसेस बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, वो क्या कर रहा होगा, राइट? क्या कर रहा होगा, वो क्यों सो रहा होगा, क्यों सो रहा होगा, राइट? अरे बहुत मजे आने वाले हैं, आगे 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 देखो होता है क्या। आ जाइए तो शुरुआत करते हैं प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस से। प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस का यूज हम कहां कहां करते हैं। देखो, अगर हमें सबसे पहली बात तो हमने ये बताई कि ता है, ते है, ती है, मैं जाता हूं, मैं खाता हूं, मैं सोता हूं, मैं पीता हूं। इन सभी सेंटेंसेस से आपको क्या समझ में आया कि किसी एक रूटीन के बारे में बात हो रही है, ठीक है, कोई एक ऐसी एक्टिविटी के बारे में बात हो रही है जो शायद वो लगातार डेली बेसिस पे करते हैं। Very nice. दूसरी चीज, सूरज उगता है, ठीक है, धरती गोल है। आई बात समझ में या नहीं आई? राइट? धरती सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है। ये क्या है सब? ये यूनिवर्सल फैक्ट्स हैं। ये क्या है? यूनिवर्सल फैक्ट्स हैं। तो ऐसे सेंटेंसेस, सबसे पहली बात जो सिंपल एक्शन होते हैं वो, जैसे द बर्ड्स फ्लाई, पक्षी उड़ते हैं, they sit in the garden, वो गार्डन में बैठते हैं, जो सिंपल एक्शन है, ता है, ते है, ती है वाले। दूसरा आ जाता है यूनिवर्सल ट्रूथ। यूनिवर्सल ट्रूथ मतलब सार्वभौमिक सच, जैसे गॉड इज ग्रेट, भगवान महान है। मैन इज मॉर्टल, मैन क्या है, मृत्यु हो जाती है ना, अमर नहीं है। The sun rises in the east, sun जो है वो ईस्ट से उगता है। ये सब क्या है? यूनिवर्सल ट्रूथ है। क्या है ये? यूनिवर्सल ट्रूथ है।
अब ये क्या होती है? ये बी फॉर्म ऑफ वर्ब होती है, is am are was were, ठीक है। टू एक्सप्रेस हैबिट, हैबिट बताने के लिए, जैसे ही ओनली ईट्स फिश, कि उसकी आदत क्या है, वो केवल फिश खाता है। डॉग्स बार्क, कुत्ते भौंकते हैं। दे वॉच टीवी रेगुलरली, वो लगातार टीवी देखते हैं। लगातार मतलब एज इन रेगुलरली, हर रोज वो टीवी देखते हैं। ये एक हैबिट हो गई जो यहां पर बताई है। टू एक्सप्रेस फ्यूचर इवेंट्स, अब यार present tense की बात हो रही है तो फ्यूचर इवेंट्स को कैसे हम यूज कर सकते हैं? आइए पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट देखते हैं। सबसे पहली चीज ता है, ते है, ती है, तू है, ये वाले सेंटेंसेस। दूसरी चीज कोई भी यूनिवर्सल ट्रूथ, कोई भी सिंपल एक्शन, कोई भी हैबिट, रूटीन और कोई भी फ्यूचर इवेंट बताने के लिए हम प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करते हैं। अब छह तरीके के सेंटेंसेस जो हैं वो बनेंगे हर एक टेंस में। हर एक टेंस में छह तरीके के सेंटेंसेस बनेंगे। कैसे कैसे? Affirmative, negative, interrogative, interrogative negative, W H word, W H word मतलब double interrogative and double interrogative negative. ये छह तरीके के सेंटेंस बनेंगे। कैसे दिखेंगे ये सेंटेंस अभी आपको पता चल जाएगा। अब अगर हम बात करें एफर्मेटिव सेंटेंस की, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर वो रात को जल्दी सो जाती है, वो रात को जल्दी सो जाती है, ये एक एफर्मेटिव सेंटेंस है, मतलब कि ये एक सकारात्मक वाक्य है, पॉजिटिव सेंटेंस है। इसमें कोई नॉट नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं है, कुछ नहीं है, एक सिंपल सेंटेंस है, right. She sleeps early at night. आई बात समझ में? वो रात को जल्दी सो जाती है, she sleeps early at night. क्यों यहां पर स्लीप्स आया, आइए जानते हैं। वो इसलिए आया क्योंकि हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट का एफर्मेटिव सेंटेंस जो होता है उसका फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट, वर्ब की first form plus third person singular के साथ एस या ईएस। अब ये थर्ड पर्सन सिंगुलर क्या है, इससे पहले मेरे को आपको एक बात बतानी है, वो ये कि जो वर्ब की बेस फॉर्म होती है, मतलब जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो हमेशा प्लूरल में होती है। किसके अंदर होती है बेटा जी? प्लूरल में होती है। अगर हमें इसे सिंगुलर बनाना है, अगर हमें इसे सिंगुलर बनाना है, हमें सिंगुलर क्यों बनाना है? क्योंकि अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर लगेगी, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल लगेगी, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट के अकॉर्डिंग, राइट। अब अगर हमें इसे सिंगुलर बनाना है तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस जब ऐड कर देते हैं, फॉर एग्जाम्पल प्ले है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। अगर हम इसमें एस ऐड कर दें, P L A Y S, तो ये जो होगी ये तो कहलाएगी प्लूरल और ये प्लूरल सब्जेक्ट के साथ लगेगी, और ये जो होगी ये कहलाएगी सिंगुलर और ये सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ लगेगी। ठीक है, ये बात क्लियर करना बहुत जरूरी था। क्यों? क्योंकि यहां जब बोला कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus third person singular के साथ, कहने का मतलब है he, she, it, this, that, ये क्या होते हैं सभी? थर्ड पर्सन सिंगुलर। इन सभी के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस लगेगा। साथ ही साथ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर प्रोनाउन के लिए भी। फॉर एग्जाम्पल सिंगुलर नाउन मतलब किसी का नाम हो सकता है, ठीक है, और सिंगुलर प्रोनाउन मतलब ऑब्वियसली यही हो गए, ठीक है। So first person, second person और थर्ड पर्सन, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो मैं बता दूं। फर्स्ट पर्सन होता है आई और वी, सेकंड पर्सन होता है यू, और थर्ड पर्सन होता है ही, शी, इट। ठीक है, so third person singular, he, she, it, this, that, it, singular noun और सिंगुलर प्रोनाउन के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस लगाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोलना है वह जाता है, ही गोज, वह खाता है, ही ईट्स, हमने बोला ही गोज, तो हमने ही था, ही हमारा क्या है? थर्ड पर्सन सिंगुलर, कहने का मतलब इसके साथ हमें क्या करना पड़ेगा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस लगाना पड़ेगा, राइट। तो वही हमने किया, ही गोज। हम ये नहीं बोलेंगे ही गो, नो, आप बोलेंगे आई गो, वी गो, मैं जाता हूं, आई गो, हम जाते हैं, वी गो, वह जाता है, ही गोज, ठीक है, तुम जाते हो, यू गो। तो आई, वी और यू के साथ तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे और he, she, it, this, that singular noun और सिंगुलर प्रोनाउन के साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ईएस लगाएंगे। ये बात हमें क्लियर हो गई। उसके बाद आ जाती है बारी नेगेटिव की, राइट। अब जैसे यहां पर था सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो हमने यहां जब एग्जाम्पल देखा तो ये देखिए शी यहां पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। स्लीप्स यहां पर क्या हो गया, हमारी वर्ब क्या थी, स्लीप। अब क्योंकि ये थर्ड पर्सन सिंगुलर है इसीलिए हमने इसके साथ एस ऐड कर दिया। कुछ होंगे जिसके साथ एस ऐड होगा, कुछ होंगे जिनके साथ ई एस ऐड होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे गो के साथ हमें ई एस ऐड करना पड़ेगा, लेकिन प्ले के साथ हमने एस ऐड किया।
ठीक है, तो कुछ वर्ब्स के साथ एस ऐड होता है, कुछ वर्ब्स के साथ ई एस ऐड होता है। ये बात क्लियर हो गई हमें। सो, यहाँ पर सब्जेक्ट आया, देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस आ गया, early at night, rest part of the sentence. Clear? Very nice. उसके बाद बारी है नेगेटिव की। अगर नेगेटिव सेंटेंस है तो देखिए, हम पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर कोई भी हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं कर रहे थे, लेकिन अब हम नेगेटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। अब हेल्पिंग वर्ब की अगर बात चली है तो मैं आपको बता दूं कि हेल्पिंग वर्ब क्या होते हैं। देखो, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, इन दो वर्ब से हमारा सामना होगा और पूरा जो पूरा टेंस है वो इन दोनों का ही खेल है। यही दोनों बदलती रहती हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, टेंस के अकॉर्डिंग, और इन्हीं दोनों की मदद से हमें पता चलता है कि जो भी एक्शन है वो कब हुआ है। राइट, हेल्पिंग में आ रहा है मदद, हेल्पिंग सहायक, तो हिंदी में इसको बोलते हैं सहायक क्रिया। दैट मीन्स यही तो हमारी हेल्प करती है क्या बताने में कि मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म लगेगा या फिर जो एक्शन है वो किस टेंस में हो रहा है। हेल्पिंग वर्ब के अंदर आ जाते हैं is, am, are, was, were, has, have, had, will, shall, etcetera. वहीं मेन वर्ब आपको पता है ये सभी एक्शन वर्ब होती हैं, ठीक है, इनके अंदर कुछ भी आ सकता है, जैसे ईट, स्लीप, प्ले, एटसेट्रा। ये बात क्लियर हो गई। अब हेल्पिंग वर्ब्स में कोई दिक्कत नहीं होगी। बहुत अच्छे। अब आ जाते हैं नेगेटिव सेंटेंस की तरफ। जब यहाँ पर नेगेटिव सेंटेंस दिया तो हमने लिखा सब्जेक्ट डू या डज। तो ध्यान रखना प्रेजेंट के अंदर नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए, प्रेजेंट इनडेफिनिट के अंदर नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए आप क्या कर रहे हो, डू और डज हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हो। डू और डज हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हो। जब हम डू और डज हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, फिर इसमें एस या ई एस ऐड नहीं होता। ऐसा क्यों? क्योंकि डू के साथ हम ऑलरेडी ई एस ऐड कर चुके हैं और डज जो है वो किसके साथ लगता है, इन सब के साथ ही लगता है, और हमें इनके साथ ही तो ई एस ऐड करना था, तो हम ऑटोमेटिकली अपनी हेल्पिंग वर्ब में ये समझ लो ई एस ऐड कर चुके हैं, ठीक है, इसीलिए तो केवल यहाँ पर इनडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगेगा सिंपल सेंटेंस में, बाकी इनडेफिनिट के अंदर नेगेटिव, इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव, नेगेटिव में सब में डू और डज लगेगा। क्लियर?
So subject then do does plus not plus verb की first form and then object. Clear? ये बात बिल्कुल सही हमें पता चल गई। डू और डज कहाँ यूज करना है? डज का यूज इन सब के साथ होगा और डू का use I, we, you, they, these, those, plural noun या फिर प्लूरल प्रोनाउन के साथ यूज होगा। क्लियर? Very nice. अब बात है इंटेरोगेटिव की। इंटेरोगेटिव मतलब प्रश्न सूचक, मतलब कि क्वेश्चन वाले सेंटेंस, जैसे कि does do plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट। देखो होता क्या है, एक सेंटेंस से समझते हैं। यहां पर होगा यस नॉट वाला जो सेंटेंस है वो देखते हैं, नेगेटिव वाला। वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता, वो लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता। नहीं आ गया यहां पर, मतलब कि नेगेटिव है। ता आ गया यहां पर, मतलब कि प्रेजेंट इंडेफिनिट है। हमें क्या करना है, डू और डज का यूज करना है। अब बात हो रही है दैट बॉय, वो लड़का सिंगुलर है, है या नहीं है, तो हम इसके साथ डज लगाएंगे। दैट बॉय ये हो गया हमारा subject, then does and then not, helping verb plus not, try to win. अब ये ट्राई क्या हो गया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू विन, तो वह लड़का जीतने की कोशिश नहीं करता है। That boy does not try to win. मैं पानी में अपनी उंगली नहीं डुबोता हूं। I do not dip my finger into the water. अब देखो यहां पर जब आई आया तो आई के साथ डू लगा, क्योंकि ये क्या है, फर्स्ट पर्सन, क्योंकि ये क्या है, फर्स्ट पर्सन। आई और वी फर्स्ट पर्सन होते हैं, यू क्या होता है, सेकंड पर्सन, ठीक है। I do not dip my finger into the water. वह सीखना नहीं चाहता। He does not. Again he के साथ हमने क्या लगाया, does not, and then verb की फर्स्ट फॉर्म। सो ही हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट। वो मेहनत नहीं करते, they do not work hard, plural आ गया यहां पर। सो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमने लगाई, सॉरी हेल्पिंग वर्ब हमने लगाया डू, एंड देन यहां पर आया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये बात हमें क्लियर हो गई, बहुत अच्छे। अब हम बात कर रहे थे इंटेरोगेटिव सेंटेंस की। सो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस कैसे बनते हैं? जब आपको नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो आप सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लगा के नॉट लगा दो, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लगा के नॉट लगा दो, नेगेटिव बन जाएगा। अगर आपको इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाना है, आप हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लगा दो, हेल्पिंग वर्ब दिख रहा है डू और डज, सब्जेक्ट से पहले लगा दिया। नेगेटिव में तो सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब और फिर नॉट। इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले helping verb. Clear? And then verb की first form and then object. कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस से रिलेटेड, जैसे कि क्या वह स्कूल जाता है? सी, क्या, क्या। अब ना दो तरीके के इंटेरोगेटिव होते हैं। कैसे कैसे? एक तो होता है यस और नो वाले और एक होते हैं डब्ल्यू एच वर्ड वाले। देखो, जब हम क्या कर रहे हैं, एक ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिसका जवाब आप हाँ या ना में दे सको। जैसे क्या वह स्कूल जाता है? Does he go to school? क्या वह स्कूल जाता है? Does he go to school? क्या हो गया? हाँ या ना में जवाब दे दोगे या नहीं दोगे? दे दोगे यार। Does he go to school, yes और नो बता सकते हो भाई, हाँ जाता है या नहीं जाता है। इस केस के अंदर हम हमेशा सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लगा रहे हैं, लगा रहे हैं, हाँ या ना? बिल्कुल लगा रहे हैं। Does he go to school, तो हमने क्या किया, हेल्पिंग वर्ब को पहले लगाया, देन हमने, हमने हेल्पिंग वर्ब को पहले लगाया, देन हमने हमारा सब्जेक्ट लिखा एंड देन मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमने लिखी। लिखी राइट? बिल्कुल सही। जैसे क्या वह चार बजे उठता है? Does he wake up at four o'clock? Okay, कहाँ गए? Yes, does he wake up at four o'clock? Does और ही, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लगा दिया, राइट? एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वेरी नाइस। क्या वो यहां आता है? डज ही कम हियर? ता है। क्या आप नॉनवेज नहीं खाते हैं? Do you not eat nonveg? सब में आपने देखा डज, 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 डू, सभी सब्जेक्ट से पहले लगे हुए हैं। क्लियर? तो ऐसे इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनता है। अब अगर हमें बनाना है इंटेरोगेटिव नेगेटिव, कैसे होते हैं इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस? वो कुछ इस तरीके के होते हैं। क्या वे एक साथ नहीं खेलते हैं? अब यहां पर क्या भी आ गया और यहां पर नहीं भी आ गया। ये कहलाते हैं इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस। इनका फॉर्मेशन कैसा होता है आइए देखते हैं। इनके फॉर्मेशन में हमें सबसे पहले लिखना है हेल्पिंग वर्ब। अब बच्चे गलती करते हैं कि हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद नॉट लगा देते हैं।
ये गलती आप लोगों को नहीं करनी है, ठीक है? तुरंत बाद नॉट नहीं लगाना है, then subject, then not. Helping verb, subject और सब्जेक्ट के बाद में आप नॉट लगाएँगे, ठीक है बच्चे? ये वाली गलती आप लोगों को नहीं करनी है। चलिए, सो अगर हमें सेंटेंस बनाना है, हम कैसे बनाएँगे? बिल्कुल ऐसे बनाएँगे जैसे, क्या वे एक साथ नहीं खेलते हैं? Do they not. देखो सबसे पहले क्या आया? हेल्पिंग वर्ब do आया, देन सब्जेक्ट आया, देन नॉट आया। नॉट क्यों आया? क्योंकि हमें नेगेटिव सेंटेंस बताना था। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो जब भी डू डज लग जाता है वहाँ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाती है। जैसे आप उसे क्यों नहीं डांटते? अब यार ये तो इससे मैम काफी अलग हो गया है ना, क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो क्यों आ गया। और इसी से मैं आपको बताऊँगी डब्ल्यू एच वर्ड वाले और डब्ल्यू एच वर्ड में भी नेगेटिव वाले सेंटेंस। मैंने आपको बोला था प्रेजेंट में एक बार हमें टाइम लगेगा क्योंकि मुझे आपको ये बताना पड़ेगा, इसलिए जब मैं एक बार ये आपको बता दूँगी तो पास्ट और फ्यूचर और बाकी के जो present tense के पार्ट्स हैं उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। क्लियर? सो, uh, बढ़ जाते हैं आगे। जब बात डब्ल्यू एच वर्ड की, अब डब्ल्यू एच वाले कैसे होंगे? देखो एक सेंटेंस हमने इंटेरोगेटिव देखा जिसमें हमने यस और नो वाले क्वेश्चंस पूछे कि क्या वो खेलता है, क्या वो नॉनवेज खाता है, क्या वो सोता है, क्या वो उठता है टाइप्स। एक होते हैं डब्ल्यू एच वर्ड, मतलब कि अगर आपको बोलना है वो क्यों नहीं खाता है, वो क्यों नहीं नहाता है, इसमें हमें कोई एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी, राइट? इसके अंदर हम यस और नो में जवाब नहीं दे सकते, हमें रीजन बताना पड़ेगा ना कि वो क्यों नहीं नहाता है या वो क्यों नहीं खाता है। इसीलिए हम जो भी सवाल पूछा गया है जैसे क्या, क्यों, कब, कैसे, कहाँ, जो डब्ल्यू एच फैमिली हमने देखी थी, उसकी इंग्लिश हम सबसे पहले लिख देते हैं। मतलब उस डब्ल्यू एच वर्ड को सबसे पहले लिख दो और बाकी इंटेरोगेटिव की तरह बना दो, और कुछ भी नहीं है, केवल हमने यहाँ पर डब्ल्यू एच ऐड किया है, बाकी हमारा सारा का सारा पैटर्न ऐसा है। देखो सेम लिखा है, do does, do does, subject subject, V one V one, object object, है ना, बस। और इसी में अगर नेगेटिव बनाना है कुछ नहीं करना, सेम हमें केवल डब्ल्यू एच पहले ऐड करना है और जो इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाया था उसकी तरह हमें सेंटेंस बनाना है। सो डब्ल्यू एच वर्ड वाले में होगा कुछ भी नहीं, वो बनेंगे इंटेरोगेटिव और इंटेरोगेटिव नेगेटिव की तरह ही, केवल स्टार्टिंग में वो डब्ल्यू एच वर्ड उसके अंदर ऐड हो जाएगा। What, why, when, who, how, ये वाले वर्ड्स, दैट्स इट।
ओके, चलिए अब रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस देख लेते हैं ताकि हमारा ये चीज क्लियर हो जाए। ये चारों टाइप्स जरूर याद रखना। To express future events, universal truth, to express simple action या टू एक्सप्रेस हैबिट, क्योंकि हमें पता होना चाहिए ना, हर बार जरूरी नहीं है कि जो पहचान बता दी ता है, ते है, ती है, आ है, ई है, ये ही रहे, राइट। चलिए, जैसे the next train arrives at 9 PM, यहां पर एक फ्यूचर इवेंट था लेकिन हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट की मदद से इसको चेंज किया कि जो नेक्स्ट ट्रेन है वो कितने बजे आती है, 9 बजे आती है, right. The bus leaves at 6 AM, कि जो बस है वो 6 बजे जाती है। क्लियर? सो फ्यूचर इवेंट्स को बताने के लिए भी हम प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करते हैं। आइए देखते हैं कुछ सेंटेंसेस डब्ल्यू एच वर्ड वाले। फॉर एग्जाम्पल, आप उसे क्यों नहीं डांटते? ये क्यों आ गया? क्योंकि इंग्लिश क्या होगी? वाई। बाकी का सेंटेंस हम इंटेरोगेटिव नेगेटिव की तरह कि why do you not scold him? Again helping verb, again subject, then not, then verb की फर्स्ट फॉर्म। क्लियर? मैं टेंशन क्यों लेता हूं? Why do I take tension? Again इस क्यों का हमने सबसे पहले प्लेसमेंट कर दिया। तुम्हारा भाई उठता कब है? कब की इंग्लिश हमने व्हेन सबसे पहले लिख दी और बाकी का हमारा जो सेंटेंस रहा वो इंटेरोगेटिव या फिर इंटेरोगेटिव नेगेटिव की तरह ही बन गया। So when does your brother get up? When does your brother get up? अब इससे आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी कि हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं। एग्जैक्टली, हम आगे अभी हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ा, ऐसे ही हम present continuous, then perfect, then perfect continuous and then past और फ्यूचर का भी सेम पढ़ेंगे। केवल मैं आपको बताना चाहती थी स्टार्टिंग में कि affirmative, negative, interrogative, interrogative negative, WH word and WH word negative, that is double interrogative and double interrogative negative. ये प्लीज क्लियर हो गई आपको चीजें। अब हम ना यहीं पर एक पैटर्न समझ लेते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैं यहीं पर आपको एक पैटर्न समझाना चाहती हूँ और वो पैटर्न क्या होने वाला है आपको मैं बताती हूँ, क्योंकि बार-बार आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि पहले क्या आएगा, बाद में क्या आएगा, ये क्या आएगा, वो क्या आएगा। उसके लिए आपको एक चीज समझनी है, केवल इतनी सी। ओके, यस, और वो ये है जब हमें नेगेटिव बनाना है तो हम हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा रहे हैं, ठीक है। पैटर्न समझ में आ गया? सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट, फिर मेन वर्ब की जो भी फॉर्म हो और ऑब्जेक्ट हो। ये होता है नेगेटिव बनाने का तरीका। इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, बाद में मेन वर्ब। इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाने का तरीका, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब और नॉट सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब और नॉट सब्जेक्ट के बाद, ठीक है। डबल इंटेरोगेटिव में जो भी क्या क्यों कब कैसे पूछा हुआ है वो डब्ल्यू एच वर्ड की इंग्लिश पहले, बाकी का सेंटेंस इंटेरोगेटिव की तरह कि पहले हेल्प वो W H word, then helping verb, then subject and then हमारी जो भी वर्ब की फॉर्म है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ध्यान रखना, गलती ये मत करना कि हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट, अक्सर बच्चे इंटेरोगेटिव नेगेटिव जब बनाना होता है ना तो वो क्या करते हैं, इस डू डज के बाद ही नॉट लगा देते हैं। ये गलती नहीं करनी है, हमें सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है। तो यही वाला पैटर्न सब में फॉलो होने वाला है, केवल चेंज होगी तो वो एक चीज, और वो क्या, हमारी हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब की फॉर्म। हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब की केवल फॉर्म बदलेंगी, ठीक है। बाकी तरीका यही रहेगा, जो प्लेसमेंट है इन चीजों का वो यही रहेगा कि पहले ये और बाद में ये। क्लियर हो गई ये बात? वेरी नाइस। आगे बढ़ते हैं। तू तो धोनी की तरह दिखता है, यू लुक लाइक धोनी। तू तो धोनी की तरह दिखता है, यू लुक लाइक धोनी। वो अपने पापा के जैसा लगता है, he looks like his dad. He subject looks क्यों आया? थर्ड पर्सन सिंगुलर है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऐसे आई एस। मुझे लगता है आप पागल हो, I think you are crazy. मैं चलते चलते थक जाता हूं, I get tired of walking. क्या तुम पढ़ पढ़ कर बोर नहीं होते हो? Do you not get bored with studying? देखिए नॉट हमेशा सब्जेक्ट के बाद में आया, राइट, एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई। क्लियर? अब बारी है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में केवल एक चीज, और वो क्या है? Is am are. Is am are, yes. बाकी सब चीजें बिल्कुल सेम रहेंगी, केवल हमारी helping verb is am are का आपको ध्यान रखना है। एफर्मेटिव में subject is am are, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। मैंने क्या बोला था शुरुआत में, कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी तो लगेगा ही। बस अब इज एम आर कहां कहां लगता है? इज लगेगा he, she, this, that, it, singular noun और सिंगुलर प्रोनाउन के साथ। मतलब सिंगुलर जितनी भी चीजें उनके साथ इज। आई बोला मैं तुम्हारे साथ भी नहीं आ रहा, मैं तुम्हारे साथ भी नहीं आ रहा, मैं अपना अलग से लेकर आऊंगा, मैं एम लगाऊंगा।
आर जो है we, you, they, these, those, plural noun और प्लूरल प्रोनाउन के साथ। देखो बेटा, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर गलतियां हमारी यहीं पर होती हैं, ठीक है, इनको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। सो इज कहां लग रहा है? He, she, this, that, it, singular noun या सिंगुलर प्रोनाउन के साथ। एम के साथ आई लगेगा और are, we, you, they, these, those और प्लूरल नाउन और प्लूरल प्रोनाउन के साथ लगेगा। बहुत बढ़िया, बढ़ जाते हैं आगे। वो टीवी देख रहा है, he is watching TV, right. Subject singular था, is helping verb, watching verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लग गया, टीवी ऑब्जेक्ट। आप सो रहे हो, यू आर स्लीपिंग, सब्जेक्ट, अब यू था तो आर लग गया एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग गया, ये हमारी हेल्पिंग वर्ब हो गई। वो हंस रही है, रहा है, रही है, रहे हैं। कॉन्टिन्यूस टेंस का यूज हम कब करते हैं? जैसे हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट का पढ़ा था कि हम करते हैं कोई भी फ्यूचर इवेंट बताने के लिए, कोई भी हैबिट बताने के लिए, कोई भी रूटीन बताने के लिए, कोई भी सिंपल एक्शन बताने के लिए। कॉन्टिन्यूस टेंस का यूज होता है जब कोई भी काम प्रेजेंट में चल रहा है। जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रही हूं तो ये काम लगातार चल रहा है। क्लियर? क्लियर? Very nice. मैं मजाक कर रहा हूं, आई एम जोकिंग। देर हो रही है, it's getting late, it is getting late. मैं नहीं आ रहा, आई एम नॉट कमिंग। वो सो नहीं रहा, ही इज नॉट स्लीपिंग। सी, अब यहां पर नॉट आया है, नहीं आया है, क्यों आया? सबसे पहले हमने लिखा सब्जेक्ट, फिर हमने हमारी हेल्पिंग वर्ब लगाई एम आई के साथ, और हेल्पिंग वर्ब के बाद हमने नॉट लगाया, जो कि हमने आपको यहां बताया था कि आप हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाएंगे, किसके अंदर? नेगेटिव सेंटेंस के अंदर। ये टेबल्स मैंने इसीलिए बताई हैं ताकि आप सभी इनका फायदा उठा सकें, एक जगह सारी चीजें आपको मिल जाए, आपको भटकना ना पड़े, ठीक है। यस, वो सो नहीं रहा, ही इज नॉट स्लीपिंग। देन हमने लिखा नॉट, नॉट हमने कब लगाया? हेल्पिंग वर्ब के बाद। लेकिन क्यों? क्योंकि अभी ये नेगेटिव में था। अगर इंटेरोगेटिव नेगेटिव होता तो, तो हम हेल्पिंग वर्ब पहले लगाते और नॉट जो है वो सब्जेक्ट के बाद लगाते। आइए करते हैं और सेंटेंसेस। मैं बहाना नहीं बना रहा, I am not making excuses, I am not making excuses. तुम मुस्कुरा नहीं रही, यू आर नॉट स्माइलिंग। क्या तुम्हें देर हो रही है? आर यू गेटिंग लेट? क्या मैं झूठ बोल रहा हूं? Am I speaking a lie? देखो अब यहाँ पर क्या आ गया? ये इंटेरोगेटिव आ गया, क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस आ गया। इंटेरोगेटिव आते ही हमारे दिमाग में क्या चमकना चाहिए कि यार अब तो हमें सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब को लगाना पड़ेगा। वही हमने किया, हमारे सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब को पुट किया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाया। लगाया या नहीं लगाया? बिल्कुल लगाया। अब पैटर्न याद हो रहा है? हो रहा है? एफर्मेटिव का, नेगेटिव का, नेगेटिव में हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट, इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, इंटेरोगेटिव नेगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट के बाद नॉट। और डब्ल्यू एच वर्ड में सबसे पहले W H word, then helping verb, then subject. Clear हो गई ना चीजें? बस ऐसे ही बोल बोल के मैं तुम्हें पूरे सेशन के दौरान याद ही करा दूँगी, टेंशन मत लो। क्या आपको नींद आ रही है? क्या आपको नींद आ रही है? Are you feeling sleepy? क्या वो खाना बना रही है? Is she cooking? देखो यही बात है ना कि आप लोग ये सोच रहे होंगे मैम पता कैसे चलेगा इंटेरोगेटिव है या इंटेरोगेटिव नेगेटिव। वो मैंने आपको बता, इंटेरोगेटिव है या डब्ल्यू एच वर्ड वाला, मतलब डबल इंटेरोगेटिव, तो मैंने आपको बताया ना जो सेंटेंसेस कैसे हों, यस या नो के आंसर वाले हो, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर हेल्पिंग वर्ब पहले लगता है। और अगर क्या क्यों कब कैसे पूछ लें तो डब्ल्यू एच वर्ड पहले लगता है। यस, क्या आप लड़ रहे हो किसी से? Are you fighting with someone? क्या इस वक्त वो पढ़ नहीं रहा है? Is he not studying at the moment? अब आ गए ये इंटेरोगेटिव नेगेटिव वाले। इंटेरोगेटिव नेगेटिव में क्या था? हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट और नॉट, देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। वेरी नाइस। क्या वो नखरे नहीं दिखा रही है? क्या वह इस वक्त पढ़ नहीं रहा है? Is he not studying at the moment? Helping verb पहले, then subject and then not. Not किस लिए? बताने के लिए कि नहीं आ रहा है हमारे सेंटेंस में। राइट right. क्या आजकल आप जॉब नहीं कर रहे हैं? Are you not doing a job nowadays? Are you not doing a job nowadays? Very nice. क्या आपको गुस्सा नहीं आ रहा है? Are you not feeling angry? Are you not feeling angry? सब में आपने देखा रहा है, रही है, रहा है, रही है, रही है। यहाँ पे देखो आप किसी से लड़ रहे हो, मतलब यहाँ पे भी रहे हो आ रहा है ना, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ रहा है भाई, बहुत बढ़िया। अब आप टेंशन क्यों ले रहे हो? आ गया ना क्यों बीच में? आया या नहीं आया? बिल्कुल आया। इसको हटा दिया जाए, इसको भी।
यस, आप किसके बारे में बात कर रहे हो? Who are you talking about? Who are you talking about? वो कहाँ जा रही है? Where is she going? तो हमारा डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले, then are helping verb, then subject and then verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। अब तो आपको पैटर्न याद हो गया होगा बेटा, है ना? गुड। वो तुम्हें घूर क्यों रहा है? Why is he staring at you? Why? <laughs> एक चीज और, प्रेजेंट की बात हो रही है लेकिन हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का यूज कब करते हैं? जब हमें नियर फ्यूचर की बात बतानी है। जैसे कि मैं अगले हफ्ते गांव जा रहा हूं, नियर फ्यूचर मतलब अभी आने वाला फ्यूचर है। बात तो वो अभी बता रहा है ना, बात अभी बता रहा है वो हमें। किस बात पे मैं बता रहा है? फ्यूचर की किसी एक बात के बारे में कि यार मैं अगले हफ्ते गांव जा रहा हूं। I am going to the village next week. वो मुझसे कल मिल रही है, near future, she is meeting me tomorrow. हम दो दिन बाद एक दुकान खोलने जा रहे हैं। We are going to open a shop two days later. So आपने देखा ये सभी सेंटेंसेस किसके हैं? नियर फ्यूचर के, ठीक है ना? ये चीजें जो अलग से बता रही हूं ये ध्यान रखनी है हमेशा, ठीक है? वेरी नाइस। आगे बढ़ जाते हैं। उसने लाल शर्ट पहनी हुई है, he is wearing a red shirt. अब देखो, अब आप बोलोगे मैम यहां पर तो रहा है, रही है, आ ही नहीं रहा, फिर ये कैसे हुआ? बट बेटा जरूरी नहीं है ना रहा है, रही है या आ रहा हो। सेंटेंस को देख के भी तो पता चल जाता है कि काम जो है वो लगातार चल रहा है या नहीं। अब उसने बोला उसने लाल शर्ट पहनी हुई है, तो दैट मीन्स अभी भी पहनी हुई है ना, उतार के नंगा तो खड़ा नहीं हुआ वो, है ना? तूने जूता पहना हुआ है, मतलब अभी भी पहना ही हुआ है ना। उसने परफ्यूम लगा रखा है, मतलब अभी भी लगाया हुआ है ना। इस तरीके के सेंटेंसेस को भी हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में ही चेंज करते हैं, ठीक है? Yes, so he is wearing a red T shirt, you are wearing shoes, he is wearing perfume. Clear? चलिए अब यहां पर बात होगी स्टेटिव वर्ब की। बहुत सारी नई चीजें आपको टेंसेस के दौरान पता चलेंगी, काफी मजा आएगा। स्टेटिव वर्ब क्या होता है? देखो स्टेटिव वर्ब जो होता है, सबसे पहली बात उनके साथ हम आईएनजी नहीं जोड़ते हैं, ठीक है। दूसरी चीज एक्शन नहीं होता ये कोई, ये कोई भी एक स्टेट होती है। मैंने क्या बोला था, टेंस क्या बताता है? टेंस हमें किसी भी वर्ब की कोई स्टेट बताता है या टाइम बताता है, राइट? अब यहां पर इसके अंदर कोई एक्शन नहीं होता। स्टेटिव वर्ब जो होती है इसमें कोई एक्शन नहीं होता। कैसे? जैसे चाय ठंडी लग रही है, अब कोई एक्शन है इसमें? नहीं है ना। ये तो बस चाय की स्टेट बता रहे हैं कि चाय की स्थिति या चाय की दशा जो है वो कैसी है। भाई ठंडी लग रही है मेरे को, तो मेरे को नहीं पीनी।
आप थके थके लग रहे हो, स्टेट बता रहे हो उसकी कि दशा बता रहे हैं, स्थिति बता रहे हैं, कैसा लग रहा है, थका थका लग रहा है। मैं आपसे वादा कर रहा हूं, आई प्रॉमिस यू। अब यहां पर जो ये सीम्स यूज हुआ है, देखो, the tea seems cold, you seem tired, I promise you. क्या हमने यहां कहीं भी आईएनजी ऐड किया? नहीं किया। क्योंकि क्यों नहीं किया? क्योंकि ये स्टेटिव वर्ब्स हैं और ये स्टेटिव वर्ब्स क्या होती हैं? ये एक्शन नहीं होता है और इनके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड नहीं होता है। ओके ओके, चलो अब बारी आ जाती है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। कब यूज होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, इस्तेमाल कब करते हैं? अब बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत सी बार कि मैम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को हम कैसे यूज करें। देखो, कोई भी काम जो अभी प्रेजेंट में ही खत्म हुआ है, मतलब जस्ट खत्म हुआ है, उसके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट का यूज करते हैं। और इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब लगती है हैज और हैव। इसकी पहचान होती है चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, दिया है, गया है, ली है, दी है, की है। जैसे मैंने खाना खा लिया है या मैं खाना खा चुका हूं, अभी की बात है, ठीक है, अभी जस्ट खत्म हुए की बात है। वही हैज हैव यूज होगा। हैज किसके साथ यूज होगा भाई? हैज यूज होगा ही, शी, इट और सिंगुलर के साथ। हैव किसके साथ यूज होगा? आई, वी, यू, दे और प्लूरल के साथ। ये बात समझ में आ गई। वही छह तरीके के सेंटेंसेस हम बनाएंगे इसमें। कैसे कैसे छह तरीके के? चलिए, सब्जेक्ट हैज हैव वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब मैंने तुम्हें शुरू में ही बता दिया था, परफेक्ट की बात होगी तो थर्ड फॉर्म लगेगी। जैसे कॉन्टिन्यूअस की बात हो रही थी तो फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लग रहा था, परफेक्ट की बात हुई तो सभी जगह आ गई थर्ड फॉर्म अपने आप कूद कर, राइट। चलिए अब अगेन एफर्मेटिव सेंटेंस है तो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब, जो सब्जेक्ट के साथ हेल्पिंग वर्ब लगेगा वो इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कि भाई आई, वी, यू, दे है तो हम हैव लगाएंगे, ही, शी, इट वगैरह है तो हम हैज लगाएंगे। देन वर्ब की third form and then object. Same with negative, has have के बाद आप नॉट ऐड कर दोगे। इंटेरोगेटिव सब्जेक्ट से पहले हैज हैव लगा दोगे। इंटेरोगेटिव नेगेटिव सब्जेक्ट से पहले हैज हैव, बाद में नॉट। डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले और बाकी का सेंटेंस इंटेरोगेटिव की तरह। W H word negative, W H word सबसे पहले और बाकी का सेंटेंस इंटेरोगेटिव नेगेटिव की तरह। बस याद क्या रखना है, हैज कहां लगेगा और हैव कहां लगेगा। हैज लगेगा ही, शी, इट और सिंगुलर के साथ। He has, she has, it has, Ram has, Bhumika has. Have कहां लगेगा? I have, we have, you have, they have. Okay, the boys have. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ क्वेश्चन से। I have met my promises, मैं अपने वादे निभा चुका हूं। पहचान बहुत जरूरी है, चुका हूं, चुकी है, राइट? मैं अपने वादे निभा चुका हूं। I have met my promises, met verb की third form. She has got a salary, उसे सैलरी मिल चुकी है। अभी की बात है, सैलरी मिल चुकी है, मैं अपना प्रॉमिस निभा चुका हूं, ठीक है ना, प्रेजेंट परफेक्ट है। तुम तो गंजे हो गए हो, you have got bald, you have got bald. I have seen this movie, मैंने ये मूवी देखी हुई है। सही हुई है, लिया है, चुका है, इस तरीके के सेंटेंसेस, इनमें कंफ्यूज मत होना कि आप पास्ट वाला यूज कर रहे हो, ठीक है, ठीक है ना। चलो, he has not denied me for anything so far, उसने मुझे अब तक किसी चीज के लिए मना नहीं किया है। अब देखो, चुका है, चुकी है की जगह किया है, लिया है, दिया है, राइट? जैसे धवन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कोई शतक नहीं लगाया है। Dhawan has not scored a century against Australia. Dhawan has not, has not क्यों यूज किया? Helping verb and then not, क्यों? क्योंकि नहीं आ रहा था, इसमें नेगेटिव बनाना था। वो एक दूसरे से अभी तक नहीं मिले हैं। They haven't met each other yet. They haven't met each other yet. Have not भी बोल सकते हो और हैवंट भी बोल सकते हो। We have not finished our homework, हमने अपना होमवर्क नहीं किया है। सो, यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं, किया है, लगाया है, मिले हैं, किया है, आ है, दी है, की है, ली है, राइट, किया है, लिया है, दिया है, चुका है, चुकी है। सारे टाइप के सेंटेंसेस में आप हैज और हैव का यूज करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज करेंगे। अब ये कुछ जगह मैंने आपको बताई है जहां जहां पर हम प्रेजेंट परफेक्ट का यूज करते हैं। पहली चीज, action started in the past and continuing in the present. ऐसे एक्शंस जो पास्ट में शुरू हुए थे और प्रेजेंट में चल रहे हैं, जैसे they haven't lived here for years, वो यहां पर कई सालों से नहीं रहे हैं। दैट मीन्स अभी भी वो काम नहीं हो रहा, जो सालों से नहीं हो रहा वो अभी भी नहीं हो रहा। तो action started in the past कि भाई उन्होंने यहां पर रहना बंद कर दिया था पास्ट में और वो एक्शन अभी भी चल रहा है कि वो अभी भी यहां नहीं रह रहे हैं, है ना। She has worked in the bank for 5 years, उसने बैंक में 5 साल काम किया। अब उसने 5 साल के बाद बैंक में काम करना बंद कर दिया, है ना, तो हमने यहां पर has worked in the bank for 5 years, भाई एक बार काम करना बंद कर दिया, अब भी नहीं कर रही है।
We have had the same car for ten years. हमारे पास दस साल तक सेम गाड़ी थी, मतलब अब नहीं है। समझ रहे हो? कोई एक्शन पास्ट में स्टार्ट हुआ और प्रेजेंट में कंटिन्यू है। Have you played the piano since you were a child? क्या तुमने पियानो बजाया है since you were a child? बात समझ में आ रही है? एक्शन पास्ट में स्टार्ट हुआ और कंटिन्यू हो रहा है प्रेजेंट के अंदर। Next is when the time period referred to has not finished. कब यूज करते हैं? जब जो भी टाइम पीरियड दे रखा हो वो खत्म ना हुआ हो। जैसे I have worked hard this week, अभी ये वाला वीक खत्म नहीं हुआ, समझ रहे हो? ये वाला वीक अभी खत्म नहीं हुआ। उसने बोला कि जो भी टाइम पीरियड दे रखा हो वो टाइम पीरियड अभी खत्म ना हुआ हो, उस केस में भी हम प्रेजेंट परफेक्ट यूज करेंगे। जैसे आई हैव वर्कड हार्ड, मैंने काफी मेहनत की है इस हफ्ते, दैट मीन्स इस हफ्ता, ये हफ्ता अभी भी चल रहा है। Okay, it has rained a lot this year, कि भाई इस साल जो है काफी बारिश हुई, तो ये जो साल है वो चल रहा है, काम की बात नहीं हो रही है, उस टाइम की बात हो रही है कि जो भी टाइम दे रखा हो वो टाइम जो है अभी तक खत्म ना हुआ हो। ओके, जैसे यहाँ पर ये वाला साल अभी भी चल रहा है, ये वाला वीक अभी भी चल रहा है। We haven't seen her today, आज हमने उसे नहीं देखा है। तो आज मतलब कि अभी भी आज चल रहा है, कल नहीं आया है। ओके, समझ में आई बात? Very nice. Next one, actions repeated in an unspecified period between the past and now. जब कोई भी एक्शन एक अनस्पेसिफाइड पीरियड में हुआ, मतलब पास्ट के और अब के, जैसे they have seen that film six times, अब उसने बोला कि उन्होंने वो मूवी छह बार देखी है, लेकिन टाइम नहीं बताया, अनस्पेसिफाइड पीरियड, क्या हमें नहीं पता है ना कब देखी है। It has happened several times already, ये काम पहले भी बहुत बार हो चुका है। दैट मीन्स पहले कितनी बार हो चुका है हमें वो टाइम पीरियड स्पेसिफाई नहीं किया गया। She has visited them frequently, भाई काफी लगातार बार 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 उनसे मिलती रही है वो, अब ये नहीं पता कि कितनी बार मिली है, तो टाइम नहीं बताया स्पेसिफिकली, उस केस में भी हम हैज हैव का यूज करते हैं। We have eaten at the restaurant many times, कि भाई हमने कई बार जो है रेस्टोरेंट में खाना खाया है, हमें नहीं पता कि कितनी बार खाया है। तो जब हमें जो टाइम दिया हुआ है वो स्पेसिफाई ना किया गया हो कि दो बार, तीन बार, एक बार, छह साल, पांच साल, दस साल, ग्यारह साल, बारह साल, ठीक है। चलो उसके बाद ये यूज होता है actions completed in the very recent past. ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि भाई जस्ट अभी अभी कोई चीज खत्म हुई हो, जैसे have you just finished work, I have just eaten, मैंने अभी अभी खाया है। वी हैव जस्ट सीन हर, हमने उसे अभी अभी देखा था। हैज ही जस्ट लेफ्ट, क्या वो अभी अभी गया है? आई बात समझ में? तो ये चारों चीजें याद रखना मेरे बच्चे। सबसे पहली चीज started in the past and continuing in the present. Second one, time period referred has not finished. Third one, unspecified period between past and now. Fourth one, action completed in the new recent past. Okay, ये बात हमें क्लियर हो गई है, बहुत अच्छे। अब है last one, when the precise time of the action is not important और नॉट नोन। जब हमें वो, जैसे someone has eaten my soup, अब हमें नहीं पता कि उसका सूप जिसने जब पिया वो कब पिया। उसने बोला यार किसी ने मेरा सूप पी लिया, someone has eaten my soup, किसी ने मेरा सूप पी लिया। Have you seen Gone with the Wind, क्या आपने गॉन विद द विंड देखी है? अब यार देखो वो जो टाइम है वो नहीं पूछा हुआ, ठीक है। When the precise time of the action is not important, कि भाई वो चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पे टाइम की बात ही नहीं हो रही है, तो उस इवेंट का जब टाइम ना बता रखा हो उस केस में हम क्या करते हैं, हैज हैव का यूज करते हैं। जैसे she sta-, she has studied Japanese, Russia and English. अब हमें नहीं पता उसने जापानीज, जापानीज, इंग्लिश और रशियन कब सीखी, राइट? उसने वो पढ़ी हुई है लैंग्वेज, लेकिन कब पढ़ी हुई है ये हमें नहीं पता। Okay, clear, very nice. Next one, so has Riya broken your heart, क्या रिया ने तुम्हारा दिल तोड़ दिया है? Have you talked to him before, क्या आपने पहले उससे बात की है? Have I ever come between both of you, क्या मैं कभी तुम दोनों के बीच में आया हूं? Have you met each other before, क्या तुम लोग पहले कभी मिल चुके हो? क्या आपने कार बुक नहीं की है? Have you not booked a car. क्या उसने पिज्जा ऑर्डर नहीं किया है? Has he not ordered the pizza. क्या आपने उसकी तरह कोई लड़की नहीं देखी है? Have you not seen a girl like her. क्या अब तक आप उसे भूले नहीं हो? Have you not forgotten her till now. Have you not forgotten her till now. Very nice. आगे बढ़ जाते हैं। वो एक घंटे से कहाँ गया है? Where has he gone for an hour. Again W H word है, ठीक है, और कहाँ पूछा गया है इसीलिए यहाँ पर ही आया सबसे पहले। Then helping verb, then subject, then verb की थर्ड फॉर्म, राइट।
तुम यहाँ क्यों आए हो? Why have you come here? आपने कौन सा फोन खरीदा है? Which phone have you purchased? देखो यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर क्यों है, यहाँ पर कहाँ है, इसीलिए हमने डब्ल्यू एच वर्ड यहाँ पर यूज किया। क्लियर? चलिए अब बारी आती है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की और उसके बाद हमारा present tense complete. Yes, present perfect continuous tense के अंदर कोई भी काम जो पास्ट में शुरू हुआ और अभी भी चल रहा है और हमें साथ में टाइम भी बताया जा रहा हो, ठीक है, जैसे वो दो घंटे से पढ़ रहा है तो हमें टाइम बताया दो घंटे से, है ना, और वो काम अभी भी चल रहा है, मतलब दो घंटे पहले उसने पढ़ना स्टार्ट किया था और वो अभी भी पढ़ रहा है, वो रुका नहीं है। कोई भी काम जो पास्ट में चालू हुआ हो और अभी भी चल रहा हो, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, से रहा है, से रही है, से रहे हैं। इसके अंदर जो हेल्पिंग वर्ब यूज होती है बेटा वो होती है हैज, हैव और उसके साथ बिन का यूज होता है, ठीक है। ऐसे ही पास्ट में भी बिन यूज होगा और फ्यूचर में भी बिन यूज होगा। क्लियर? सो बाकी का पैटर्न आपको पता ही है, सबसे पहले सब्जेक्ट, देन हैज, हैव। अब यहाँ पर ना एक बिन ऐड हो गया, तो इसकी वजह से बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं। नेगेटिव में बिन के बाद नॉट नहीं लगाना हमें, हमें हैज हैव के बाद ही नॉट लगाना है। जो हमारा पैटर्न चलता आया वही चलेगा, केवल हमें बिन उन सब चीजों के बाद में लगाना है। जैसे अगर इंटेरोगेटिव देखें तो हेल्पिंग वर्ब आया सबसे पहले, फिर सब्जेक्ट आया, फिर बिन आया, है ना। ऐसा नहीं है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी के बाद आप बिन लगा रहे हो, नहीं। इंटेरोगेटिव नेगेटिव में भी हैज हैव आया पहले, देन सब्जेक्ट आया, सब्जेक्ट के बाद नॉट आया, नॉट के बाद बिन आया। लोग गलती करते हैं, लोग बिन को पहले लगा देते हैं, नॉट को बाद में लगा देते हैं। गलती आप नहीं करनी है, आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है गलती, ठीक है। Then W H word, then has have, then subject, then been, and then वही सेम पैटर्न यहाँ पर। एक चीज इसके अंदर केवल होती है वो ऐड क्या, आप सभी देख सकते हो हमने यहाँ पर सिंस और फॉर ऐड किया है। What is this since and for? ये सिंस और फॉर होता है टाइम बताने के लिए। चलिए अब एक चीज और जो हमें जाननी जरूरी है कि सिंस का यूज कहाँ और फॉर का यूज कहाँ। अगर हमें कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम बताना है, जैसे कि दो बजे से, तीन जनवरी से, नाइनटीन नाइंटी से, बचपन से, मॉर्निंग से, वहाँ पर हम सिंस का यूज करेंगे। हमें अगर ड्यूरेशन बताना है तो हम फॉर का यूज करेंगे, जैसे दो घंटे से, दो साल से, तीन महीने से, उस केस में हम फॉर का यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पर केवल subject, has, have, been, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऑब्जेक्ट, इस ऑब्जेक्ट के बाद सिंस या for, and then time. Example से समझते हैं।
मैं 2014 से पढ़ा रहा हूं, मैं 2014 से पढ़ा रहा हूं। आई सब्जेक्ट हो गया, have been, helping verb have हो गई, देन बिन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, सिंस, पहले सिंस आएगा, यहां लिखा है ना हैज हैव बिन के बाद पहले टीचिंग आ रहा था ना, टीचिंग, टीचिंग ऑब्जेक्ट और उसके बाद सिंस या for. I have been teaching, teaching तक आ गया। अब हमें सिंस लगाना है क्योंकि हमें टाइम बताना है। सिंस 2014, अब यहाँ पर 2014 लगाया और यहाँ सिंस लगाया, बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, मैम सिंस क्यों लगाया, क्योंकि पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है, पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है, राइट। जैसे टाइम हो, for example since 2 o'clock, week के नाम हो जैसे since Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Months के नाम हो जैसे since second December, third December. Years के नेम हो जैसे since 1995। Morning, since morning, since afternoon, since evening, since night. Okay, event या फेस्टिवल हो, for example since Diwali, since Holi, since Christmas. States of life हो जैसे चाइल्डहुड, यंग, एनी एज, या फिर सिंस यस्टरडे। इन सभी केसेस में आप क्या करेंगे, सिंस का यूज करेंगे क्योंकि ये हमें पॉइंट ऑफ टाइम बता रहा है। हम फॉर का यूज कहां करेंगे, आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स बताने के लिए, जैसे कि for 2 hours, right, days, for 2 days, for 2 weeks, for 2 months, for 2 years. लेकिन अगर उसका ये नाम बता दे, जैसे कि यहां पर वीक का, मंथ का, ईयर का नाम बता दिया तो सिंस हो गया, और यहां पर जब नाम नहीं बताया तो वो फॉर हो गया, ड्यूरेशन बता दिया ना, इसलिए। For 6 days, for 2 weeks, for 5 months, for 12 years. आई बात समझ में? सिंस और फॉर की कहानी आई समझ में? बहुत बढ़िया। तो यहां पर पहले सिंस लगाते हैं और उसके बाद टाइम बताते हैं, जो कि हमने यहां किया। पहले हमने सिंस लगाया और उसके बाद टाइम बताया, है ना। वो 20 मिनट से मुझे घूरे जा रहा है, से रहा है। He has been staring at me for 20 minutes.
मैं कल से उसे फोन करने की कोशिश कर रहा हूं। I have been trying to call her since yesterday. I have been trying to call her since yesterday. Rahul दो हफ्तों से नॉनवेज नहीं खा रहा है। Rahul has not been eating non-veg for two weeks. For two weeks. Clear? आप एक अरसे से मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। You have not been. See, you subject, have helping verb, then have के बाद ही not, and then been आया, and then verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, क्योंकि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, राइट? मैं बचपन से टी शर्ट नहीं पहन रहा हूं। I have not been wearing T-shirts from childhood. अब ये चीज हमें समझ में आ गई। आप फ्रॉम का यूज कभी भी कर सकते हो, ठीक है। वैसे यहां पर सिंस यूज होना था, सिंस चाइल्डहुड ये भी ठीक है और फ्रॉम भी ठीक है। ओके, ये बात हमें क्लियर हुई। बढ़ते हैं आगे। क्या वो पांच सालों से धोखा दे रही है? Has she been cheating you for five years? क्या आप दो हफ्तों से उसे नजरअंदाज कर रहे हो? Have you been ignoring her for two weeks? See, for five years, for two weeks, जब ड्यूरेशन दिया हुआ है, right? Has she been singing for two hours? क्या वो दो घंटे से गाना गा रही है? क्या दिवाली से ही आपसे बात नहीं कर रहा है? Has she not been talking to you since Diwali? See, कोई फेस्टिवल हो तो सिंस का यूज करते हैं। क्या राहुल दस दिन से क्रिकेट नहीं खेल रहा है? Has Rahul not been playing cricket for ten days? क्या आप एक हफ्ते से ब्लॉग नहीं लिख रहे हो? Have you not been writing a blog for a week? Clear हो गई ये बात। सो, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स इसीलिए आपके लिए लेकर आई हूं ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा पहचान हो सके चीजों की। चलिए अब बारी आ जाती है, present tense हमारा यहां खत्म हो जाता है। अब हम बात करेंगे past tense की, ठीक है। past tense में पहले आ जाएगा पास्ट इंडेफिनिट। उसकी पहचान है आया, गया, रोया, सोया, ली दी की, ली दी की। <laughs> चलिए, सो फॉर एग्जाम्पल मैंने आज उसे बस स्टैंड पर देखा। आ, आ वाली आवाज आ रही है ना। मैंने आज उसे बस स्टैंड पर देखा था, आ था भी आ गया है ना। आ, मारा था। अब ये देखना, वो मुझसे बात नहीं करना चाहता था, ता था भी आ गया। तो ता था, ती थी, ते थे, आया, गया, रोया, सोया, देखा, खोया, पाया, उठा, जागा, ली दी की, ली दी या की। फॉर एग्जाम्पल, हमने उसकी बोलती बंद कर दी थी, थी, ली, दी टाइप्स के सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में आते हैं। ठीक है, तो हमें कोई भी पास्ट की हैबिट बतानी है तो हम क्या करेंगे, कोई भी काम जो पास्ट में खत्म हो चुका है, पास्ट में फिनिश हो गया है, बिल्कुल कंप्लीटली पास्ट में ही स्टार्ट हुआ था, पास्ट में ही फिनिश हो गया, पास्ट इंडेफिनिट यूज करना है उसके लिए। ठीक है, और दूसरी चीज कोई पास्ट हैबिट बताने के लिए। ओके, जैसे आ, यस, इसके अंदर क्या होता है इंडेफिनिट में, सब्जेक्ट एंड वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जो सिंपल सेंटेंस हमें बनाना है, जैसे मैंने आज उसे बस स्टैंड पर देखा, सिंपल सेंटेंस है। आई सब्जेक्ट, ओके आ जाइए, सॉ वर्ब की second form and object, simply बन गया, बिल्कुल बना या नहीं बना, बिल्कुल बना। लेकिन अगर हमें बात करनी है नेगेटिव की, किसकी, नेगेटिव की, तो इसके अंदर यूज होता है डिड हेल्पिंग वर्ब। कौन सा helping verb? Did helping verb. जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S I S simple sentence में लगा रहे थे और बाकी नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाने के लिए हम डू और डज लगा रहे थे, वैसे ही पास्ट के अंदर हम क्या कर रहे हैं, हम सिंपल में तो वर्ब की केवल सेकंड फॉर्म लगा रहे हैं, लेकिन बाकी सब में डिड हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हैं। ठीक है, तो सेंटेंस बनाने का फॉर्मूला सेम रहेगा, केवल चेंज हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब, और वो हेल्पिंग वर्ब क्या है पास्ट इंडेफिनिट में? Did. Very nice. So past indefinite tense हमेशा ही एक फिनिश्ड या कंप्लीटेड एक्शन की बात करता है, कोई भी एक्शन जो पास्ट में खत्म हो चुका है, राइट right? जैसे या, ई, ई, ए, आ, या था, ई थी, ई थी, ए थे, आ था, ये सभी आता है एंड में पास्ट इंडेफिनिट के। ठीक है, ठीक है। <clears throat> नेगेटिव बनाने के लिए subject then did then not then V one then object. बच्चे अक्सर गलती करते हैं, पास्ट का सोच के डिड के साथ भी वर्ब की सेकंड या थर्ड फॉर्म लगा देते हैं, नहीं लगानी है। डिड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। ठीक है, बच्चे गलती यही करते हैं, पास्ट सोच के सेकंड या थर्ड फॉर्म लगा देते हैं, नहीं लगानी बिल्कुल भी। ओके, चलो कुछ सेंटेंसेस देखें, देन एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हमें मिल जाएगी। मैंने आज उसे बस स्टैंड पर देखा था, आ था। I saw him at bus stand today. Simple sentence है क्योंकि कोई नेगेटिव नहीं, कोई इंटेरोगेटिव नहीं। हमने उनकी बोलती बंद कर दी थी, ई थी। We made them quiet. Subject, verb की सेकंड फॉर्म, राइट।
उसने तुम्हें थप्पड़ नहीं मारा था, आ गया नेगेटिव। जब नेगेटिव आ गया did not, right, did not, did not. वो मुझसे बात नहीं करना चाहता था, he did not want to talk to me. Verb की फर्स्ट फॉर्म डिड के बाद, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नेगेटिव में, right, very nice. I hope अभी तक आप लोगों को, आप लोग अभी तक ग्रूव में आ गए होंगे। हाँ मैम अब आ रहा है, पता चल रहा है क्या सीन है, है ना। मैं नहीं जानता था, I didn't know, I didn't know. इस वीडियो के अंदर ये रूल्स तो इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन साथ-साथ मैं आपको जो पहचान बता रही हूँ कि यार पास्ट में शुरू हुआ था, प्रेजेंट में भी चल रहा है, ठीक है, या फिर कोई टाइम स्पेसिफाई किया गया है या नहीं किया गया है, यहाँ पर यूज करना है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। जैसे हमने प्रेजेंट के अंदर भी बात की थी, मैंने आपको यहाँ पर कुछ चीजें बताई थी, ये वाली, इन चीजों को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत सी बार, हम इस पहचान के पीछे लग जाते हैं और एसेंस भूल जाते हैं उस चीज का। हमें बेसिकली ये देखना है कि किस तरीके की बात हो रही हो, तब हमें कौन सा टेंस यूज करना है, ठीक है। जैसे अभी पास्ट इंडेफिनिट की हमने बात की तो हमने बोला कि यार कोई भी एक्शन जो क्या हो गया हो पास्ट में पूरे तरीके से फिनिश हो गया हो, ठीक है, अभी प्रेजेंट में उसका कोई ताल्लुकात ना हो, वैसे सेंटेंसेस। क्या आप बाइक चलाते थे? Did you ride the bike? क्या किया, सब्जेक्ट से पहले डिड लगा दिया, हेल्पिंग वर्ब, राइट वर्ब की first form, the bike object. Question mark मत भूलना इंटेरोगेटिव में, वो तो एक कॉमन सेंस की बात है। क्या आपको ये गिफ्ट अच्छा लगा? Did you like this gift? क्या मैं फोन नहीं चलाता था? Did I not use phone? Did I not use phone? क्या आपको तकलीफ नहीं होती थी? Did you not get hurt? Did you not get hurt? Right? चलिए, आप मेरी बात क्यों नहीं मानते थे? Why didn't you listen to me? क्यों आ गया क्यों के बीच में? सो हमने क्या किया, वाई को सबसे पहले लिख दिया, and then helping verb and then not. अब देखो यहां पर आपको एक चीज करनी है, और वो क्या, आप लिखेंगे why did you not. यार बोलते समय तो चल जाता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसे ही बनाना चाहिए, ठीक है। बोलते समय हम बहुत सी बार why didn't you do this, right, but हमें बोलना कैसे चाहिए, why did you not do this, ठीक है। चलिए, आप कब आए? When did you come?
किसने फोन उठाया? Who picked the phone? आपको किसने बताया? Who told you? Clear? या, या, ये, थे। आई बात समझ में? इनसे समझना है कैसे कैसे सेंटेंसेस हो सकते हैं। क्लियर? अब बारी आती है पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। पास्ट कॉन्टिन्यूअस के अंदर हम बात करते हैं कोई ऐसे एक्शन की जो पास्ट में शुरू हुआ और पास्ट में खत्म हुआ, लेकिन जब हम उस एक्शन की बात कर रहे हैं उस समय वो काम कॉन्टिन्यूअसली चल रहा था। फॉर एग्जाम्पल, वो सो रहा था, मतलब जबकि वो बात कर रहा है उस समय उसके सोने का काम चल रहा था। आई बात समझ में? यस। वो खा रहा था, मतलब जबकि भी वो बात कर रहा है उस समय वो खाने का काम चल रहा था। ओके, चलिए, सब्जेक्ट वाज वर, क्या लगेगी हेल्पिंग वर्ब? वाज वर। पहचान होगी रहा था, रही थी, रहे थे। क्लियर? वाज लगता है सिंगुलर के साथ और वर लगता है प्लूरल के साथ। ये बात सबको पता होगी, बहुत जनरल सी चीज है। नेगेटिव में again subject, then was were, then not, then V one, I N G and then object. Again interrogative में वाज वर उठ के पहले चला गया। देखा आपने, हर एक में केवल हमें क्या याद करना है, जैसे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में is M R, present indefinite में do does, present perfect में has have, present perfect continuous में हैज बीन हैव बीन। अब आ गए हम पास्ट पे, पास्ट इंडेफिनिट में डिड, पास्ट कॉन्टिन्यूअस में वाज वर। हेल्पिंग वर्ब्स याद रखनी बहुत जरूरी है। Okay, same goes for interrogative negative, again was were सबसे पहले, then subject and then not, then verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, देन डब्ल्यू एच वर्ड, कब, जब, क्या, क्यों, कब, कैसे सेंटेंस के बीच में आ रहा हो। फॉर एग्जाम्पल डब्ल्यू एच वर्ड कुछ भी, कोई ऐसा क्वेश्चन जिसका आपको प्रॉपर आंसर देना पड़े, आप यस और नो में उसका आंसर नहीं दे सकते हो। ओके ओके, चलो सेंटेंसेस देखते हैं। सबसे पहली कंडीशन कब कब यूज होता है, समझना ध्यान से, ठीक है। For something which happened before and after another action. For example, the children were doing their homework when I got home. देखो, जब मैं घर पहुँची बच्चे क्या कर रहे थे, अपना होमवर्क कर रहे थे। For something which happened before and after another action. भाई कोई ऐसी चीज जो कब हुई हो, दूसरे एक्शन के पहले या बाद में हुई हो। जब ये घर पहुँची तो इसके बच्चे क्या कर रहे थे, होमवर्क कर रहे थे।
For something that happened before and after a specific time, या तो before and after another action या फिर अ स्पेसिफिक टाइम। जैसे it was 8 o'clock, I was writing a letter. Specific time 8 o'clock कि भाई कुछ चीज दैट हैपेंड जो हुई before and after a specific time, किसी भी एक स्पेसिफिक टाइम के पहले या बाद में। जैसे इट वाज 8 o'clock, 8 बज गए थे, I was writing a letter, मैं एक लेटर लिख रही थी, तो 8 बजने वाला काम हो चुका था और उसके बाद वो लेटर लिख रही थी, ठीक है। So before and after another action या फिर happened before and after a specific time, उस केस में हम पास्ट कॉन्टिन्यूअस का यूज करते हैं। These are very important things. Okay बच्चे, चलो next one, to show that something continued for some time. क्या दिखाने के लिए कि कोई चीज पास्ट में थोड़े समय तक चली थी। जैसे माय हेड वाज एकिंग, मेरा सर दुख रहा था। एवरीवन वाज शाउटिंग, सब लोग चिल्ला रहे थे। तो ये चीज थोड़ी देर के लिए हुई पास्ट में, तो पास्ट में कोई एक्शन थोड़ी देर के लिए कंटिन्यू चला। Was practicing every day 3 times a week, कोई भी ऐसी चीज जो आप रोजाना कर रहे थे, ठीक है, या फिर 3 times a day. For example, they were meeting secretly after school, तो हर रोज वो क्या कर रहे थे, स्कूल के बाद मिल रहे थे सीक्रेटली, छुप छुप कर। दे वर ऑलवेज क्वारलिंग, वो हमेशा लड़ते रहते थे, right. They were always quarrelling. So was practicing every day, मतलब कोई एक ऐसी चीज जो रोज ही हो रही थी, भैया हमेशा ही लड़ रहे थे, वो रोज का था उनका, ठीक है। 3 टाइम्स अ डे मतलब दिन में 3 बार हो रही हो वो, जैसे ये लड़ाई का काम दिन में 3 बार हो रहा हो, है ना। तो कोई भी ऐसी चीज जो क्या हो रहा हो, रोज हो रही हो, बार बार पास्ट में, या फिर दिन में 3 बार हो रही हो, ठीक है, दिन में 3 बार एज इन मतलब बार बार लगातार चल रही हो। ओके, चलो, with verbs which show change और ग्रोथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन वर्ब्स के साथ जो चेंज या ग्रोथ दिखाती हैं, जैसे द चिल्ड्रन वर ग्रोइंग, तो ग्रो एक चेंज दिखाता है। हर इंग्लिश वाज इंप्रूविंग, सो एक चेंज दिखा रहा है, improving. My hair was going grey, मेरे बाल जो है वो ग्रे हो रहे हैं, तो चेंज आ रहा है बालों में, ग्रे हो रहे हैं वो, राइट, बालों में एक चेंज आ रहा है, वो क्या हो रहे हैं, ग्रे हो रहे हैं। क्लियर हो गई ये बात, वेरी नाइस। नेक्स्ट वन, वो मुंह बना रहा था, he was making faces, he was making faces. मुझे भूख लग रही थी, I was feeling hungry.
वो मना नहीं कर रही थी, she was not denying. वो आपको गाली नहीं दे रहा था, he was not abusing you. He was not abusing you. क्या तुम कुछ कर रहे थे? Were you doing something? क्या वो आपको देखकर मुस्कुरा रही थी? Was she smiling after seeing you? क्या वो तुम्हें भाव नहीं दे रही थी? Was she not paying attention to you? क्या तुम वहां बोर नहीं हो रहे थे? Were you not getting bored there? Were you not getting bored there? So see, अगर इंटेरोगेटिव है तो was were पहले, then subject, then V1 के साथ ing। याद हो गई होगी ना ये चीजें अभी तक तो? यस, आगे बढ़ जाते हैं। उसके रोवे क्यों खड़े हो रहे थे? रोवे एज इन हमारे हाथ पे हो जाते ना goose bumps. So why was he getting goose bumps? आप दिन दहाड़े एक लड़की को क्यों छेड़ रहे थे? वाई क्यों आ गया ना बीच में? डब्ल्यू एच वर्ड आ गया तुरंत पहले, then helping verb, then subject, then verb की फर्स्ट फॉर्म में ING. Why were you teasing a girl in broad light? दिन दहाड़े ब्रॉड लाइट, दिन दहाड़े ब्रॉड लाइट। वो मेरे सामने खड़ा था, he was standing in front of me. तुम तो बेड पर बैठी हुई थी, you were sitting on the bed, you were sitting on the bed. Okay, चलिए बारी आती है पास्ट परफेक्ट की। पास्ट परफेक्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट टेंस है और इसमें काफी सारी सिचुएशंस है जब मैं आपको बताऊंगी कि पास्ट परफेक्ट कहां कहां पर आप यूज कर सकते हैं, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। अभी तक अगर आप वीडियो में बने हुए हैं, लगातार देख रहे हैं, तो बस अब थोड़ा सा इंतजार और, और future tense तक आते आते हमारा पूरा टेंस जो है वो कवर हो जाएगा। फटाफट से चुका था, चुकी थी, चुके थे, लिया था, दिया था, गया था, ली थी, दी थी, कब मैं ये काम कर चुका था, मैं खा चुका था, मैं पी चुका था, मैं जा चुका था, मैं आ चुका था। फिर भी अगर हमें समझना है मैम, हम कैसे समझें? पहले देख लेते हैं हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज हो रहा है। हेल्पिंग वर्ब यूज होता है हैड, सबके साथ, सारे सब्जेक्ट्स के साथ, ठीक है, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, डजेंट मैटर, सभी के साथ हैड यूज होगा। अब परफेक्ट है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होगी, हो गई यूज, सभी में ऐसा होगा, केवल नॉट में हैड के बाद नॉट लग जाएगा, इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हैड आ जाएगा, इंटेरोगेटिव नेगेटिव में आपको पता है सब्जेक्ट से पहले हैड, सब्जेक्ट के बाद नॉट, सभी में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हम कर रहे हैं, क्लियर। और हैड जो है विद ऑल सब्जेक्ट्स। अब यार ये यूज कहां का होता है? सबसे पहली चीज बहुत इंपॉर्टेंट, एक सेंटेंस देखना, डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था। पास्ट के अंदर कोई भी दो एक्शंस हो रहे हो और दोनों पास्ट में हुए हो, एक के बाद दूसरा हुआ हो, उस केस में हम पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। जैसे डॉक्टर के आने से पहले, मतलब कि डॉक्टर आया होगा पास्ट में, लेकिन उसके आने से पहले रोगी मर चुका था। इसके मरने का काम भी हुआ और डॉक्टर के आने का काम भी हुआ, दोनों चीजें पास्ट में हुई, दोनों चीजें पास्ट में हुई, हुई ना। जैसे the patient had died before the doctor came, the patient had died before the doctor came. अब यहाँ पर देखो यार, एक जगह तो हमने हैड यूज किया और दूसरी जगह हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज की। यही चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके सेंटेंस में बात की हो, या तो बोला हुआ हो पहले दो एक्शंस में ही, और या बोला हुआ हो जब, उस केस का स्ट्रक्चर क्या होता है? उस केस का स्ट्रक्चर होता है पहले आएगा पास्ट परफेक्ट, फिर आएगा बिफोर या when, and then past indefinite. अब समझना मेरी बात, यहाँ पर मरने का काम पहले हुआ, तो जो एक्शन पहले होता है, फर्स्ट एक्शन, उसको चेंज करते हैं हम पास्ट परफेक्ट में, और जो एक्शन बाद में हुआ, दूसरा वाला एक्शन, डॉक्टर का आना, वो चेंज होता है पास्ट इंडेफिनिट में, सेकंड एक्शन। और इन दोनों के बीच में यूज होता है पहले जब के लिए बिफोर या फिर व्हेन। ठीक है, तो कोई भी दो एक्शंस जो पास्ट में हुए हो, एक हुआ हो फिर दूसरा हुआ हो, लेकिन पहले या जब आ रहा हो, जैसे डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, मतलब ये वाला काम पहले हो गया, तो इसको हमने पहले बनाया, the patient had died, past perfect में। फिर हमने यूज किया बिफोर, किस चीज से पहले हुआ ये एक्शन, किसी के आने से पहले, डॉक्टर के आने से पहले, ये वाला फिर हमने पास्ट इनडेफिनिट में बनाया। और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं। ठीक है, तो गलती आप लोगों को नहीं करनी।
मेरे प्रपोज करने से पहले आपने उसे प्रपोज कर दिया था। ओ, पहले क्या काम हो गया था? पहले क्या काम हो गया था कि भाई तुमने उसे पहले प्रपोज कर दिया था। फर्स्ट एक्शन पास्ट परफेक्ट में you had proposed to her, जो पहले काम हुआ है ना। देन हमने ऐड किया बिफोर, और दूसरा काम क्या हुआ, मेरे प्रपोज करने से भाई पहले ही तुम ये काम कर चुके थे, तो वो वाला काम क्या हो गया, बिफोर आई प्रपोज्ड। क्लियर हो गई ये बात? ये स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन, अगर बात हो आफ्टर की, मतलब कि के बाद अगर आ रहा है दो एक्शंस को बताते समय, जैसे तुम्हारे खाने के बाद मैंने खाया था। अब इसमें पहला काम क्या हुआ, तुम्हारे खाने के बाद मैंने खाया, तो जो मैंने खाया वाला काम था ये बाद में हुआ, ये सेकंड एक्शन है। और जो पहले खाने वाला है वो तुम्हारा, मतलब ये जो बंदा है इसने पहले खा लिया। बिफोर वाले केस में हम जो फर्स्ट एक्शन था उसको पास्ट परफेक्ट में कर रहे थे। आफ्टर वाले केस में जो हमारा फर्स्ट एक्शन है तुम्हारे खाना खाने के बाद, उसको हम किसमें कर रहे हैं, फर्स्ट एक्शन को किसमें कर रहे हैं, पास्ट परफेक्ट में। और सेकंड एक्शन मैंने खाया था उसको हम किसमें कर रहे हैं, पास्ट इंडेफिनिट में। देखो, I ate after you had eaten. I ate मैंने खाया, कब खाया, तुम्हारे खाने के बाद, है ना। तो भाई बाद में कौन सा काम हुआ है, मेरे खाने का काम बाद में हुआ है। तो इसके अंदर first action past perfect, before, when और सेकंड एक्शन। हमने चेंज करते समय पहले पास्ट परफेक्ट वाला लिखा है, then before and then, then second action. After वाले केस में हमने सेकंड वाले एक्शन को पहले लिखा है, ठीक है, और फर्स्ट वाले एक्शन को बाद में, ठीक है। ये बात हमें क्लियर हो गई, बहुत बढ़िया। अब पास्ट परफेक्ट का यूज डिजायर और विलिंगनेस को दिखाने के लिए भी होता है, डिजायर और विलिंगनेस को दिखाने के लिए भी होता है। जैसे काश तुमने मुझे पहले बताया होता, काश, काश तुमने मुझसे शादी की होती, काश, कोई डिजायर, कोई willingness. I wish you had told me earlier, had, past perfect.
I wish you had got married with me. तो कोई भी पास्ट की डिजायर या विलिंगनेस, ठीक है, use of past perfect for desire and willingness, clear. तीसरा है कंडीशनल सेंटेंसेस में, जिसमें कोई कंडीशन हो, फॉर एग्जाम्पल इफ वाले सेंटेंसेस जो होते हैं, ठीक है। अगर तुमने शादी कर ली होती तो आज दो बच्चों के बाप होते। If you had got married, you would have been the father of two children. You would have been the father of two children. तो ऐसा होता, इसीलिए हमने would have been का यूज किया, ठीक है। अगर ऐसा होता, अगर वैसा होता कि भाई अगर शादी कर ली होती, ये कंडीशन के बाद वाली बात है, तो ऐसा होता, अगर ये कर लिया होता तो वैसा होता, इसीलिए हमने वुड हैव बीन का यूज किया है। अगर मैं दो घंटे पहले चला जाता तो मुझे जॉब मिल जाती। If I had gone two hours before, अगर मैं दो घंटे पहले चला गया होता, इफ आ गया उस केस में भी हम, तो कोई भी कंडीशनल सेंटेंस अगर, अगर ऐसा किया होता तो मुझे ये काम, मेरा ये काम हो जाता, है ना। तो ये पास्ट की बात है, मतलब अब तो वो चीज नहीं हो सकती पॉसिबल, पास्ट की बात है, फ्यूचर की नहीं है, पास्ट की। I would have got the job, तो मुझे जॉब मिल जाती। I would have got the job, so would have यहां पर क्यों आया कि कंडीशन दे दी कि भाई अगर ऐसा हुआ होता तो ये काम हो जाता, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी सी बता दी कि यार ये काम तभी हो पाता जब ऐसा हुआ होता, ठीक है। चलो अब he washed his hands before he ate, कोई भी दो एक्शंस जिनके बीच का जो टाइम इंटरवल है वो ना के समान हो। क्या ना के समान हो? दो एक्शंस के बीच का टाइम इंटरवल, दो एक्शंस के बीच का टाइम इंटरवल, ठीक है। जैसे उसने अपने हाथ धोए किस चीज से पहले? खाना खाने से पहले। So he washed his hands before he ate. Clear हो गई ये बात? चलिए, तो जब भी इन दोनों के बीच का टाइम इंटरवल जीरो है तो आपने देखा यहाँ पे हमने हैड वगैरह यूज नहीं किया, हमने दोनों में ही पास्ट इंडेफिनिट यूज किया। तो पास्ट की कोई दोनों एक्शंस जिसके बीच में टाइम इंटरवल बिल्कुल जीरो हो, वहां पर दोनों ही पास्ट इंडेफिनिट में हो रहे हैं। बिफोर का यूज तो हो रहा है लेकिन दोनों एक्शंस को पास्ट इंडेफिनिट में ही चेंज किया गया है, ध्यान रखना, यही बताना था मुझे, ठीक है। चलिए अब बारी है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। ऑब्वियसली से रहा था, से रही थी, कोई भी काम पास्ट में कितने समय से चल रहा था, जब टाइम बता दें उस काम के लगातार चलने का कि भाई कितनी देर से वो काम चल रहा था, उस केस में यूज होता है past perfect tense, past perfect continuous tense.
इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब यूज होती है had been. Okay, had been helping verb, then verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। ऑब्वियसली सिंस और फॉर जहां पे भी हमें टाइम बताना हो, समय वाली बात, समय की अवधि बतानी हो। सो सिंस और फॉर का यूज मैंने बताया। सिंस का यूज पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, फॉर का यूज ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए, राइट? और सभी के साथ हैड बिन लगेगा, ठीक है, सारे सब्जेक्ट्स के साथ हैड बिन लगेगा। चलो, पहली बात, वह छह महीने से नौकरी के लिए अप्लाई कर रहा था। कोई काम वो कितने समय से कर रहा था, तो छह महीने हमें टाइम दे दिया, right? So he had been applying for jobs for six months. See duration दिया हुआ है, that's why we used for. वे पंद्रह वर्षों से अपना बिजनेस चला रहे थे। They had been running their business for over fifteen years. Had been, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G, their business, उनका business for over fifteen years. Right. Next one, negative. वे पिछले दो हफ्तों से किताबें नहीं पढ़ रहे थे। They had not been reading books for the last two weeks. Not आ गया है, देखा आपने, बिन के बाद नॉट नहीं लगाया हमने, हैड के बाद नॉट लगाया है। हमने यहां पर बिन के बाद नॉट नहीं लगाया, हमने यहां पर हैड के बाद नॉट लगाया है। ये वाली बात क्लियर हुई या नहीं हुई? Very nice. बच्चे पांच बजे से नहीं खेल रहे थे। बच्चे पांच बजे से नहीं खेल रहे थे। The kids had not been playing since five o'clock. The kids had not been playing since five o'clock. Right? बहुत बढ़िया। आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। इसे लगा लें एक बार ठीक से हम। यस, चलिए। इंटेरोगेटिव, वो दो महीने से शाकाहारी भोजन क्यों खा रहा है? वाई, क्यों, है ना, क्यों? वाई आ गया पहले, why, then helping verb had, then subject and then been. बेटा ये वाला कंफ्यूजन मत रखना बस अपने अंदर कि बिन कहाँ लगाए, सब्जेक्ट के बाद ही लगेगा, ठीक है। वे 2015 से एक ही कमरे का उपयोग क्यों कर रहे थे? Why they had been using the same camera since 2015? Since 2015 क्योंकि पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है, फॉर टू मंथ्स क्योंकि ड्यूरेशन ऑफ टाइम दिया हुआ है, और हैड बिन तो सबके साथ लगेगा, राइट? सो से रहा था, से रही थी। डब्ल्यू एच वर्ड वाले सेंटेंसेस, वह सोमवार से परीक्षा के लिए प्रैक्टिस क्यों नहीं कर रहा था? Why had he not been practicing for the examination since Monday? Since Monday, right? क्या वह तब से पढ़ाई नहीं कर रहा था जब से उसके पिता काम के लिए चले गए थे?
Had he not been studying since his father left for work. See, यहाँ पर हमने इसको किसमें किया? पास्ट इंडेफिनिट में। क्लियर? वेरी नाइस। अब बारी आ गई है future tense की और ये है हमारा लास्ट टेंस एंड उसके बाद आपका टेंसेस बिल्कुल मक्खन की तरह कंप्लीट। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्यूचर सिंपल टेंस, गा गे गी। कोई भी चीज फ्यूचर की जब हमें बतानी हो, जैसे मैं खाऊँगा, मैं सोऊँगा, मैं उठूँगा, मैं बैठूँगा, मैं फ्यूचर में क्या करूँगा, उसके केस में हम विल और शैल का यूज करते हैं। अब विल और शैल के लिए बहुत बड़ी एक कंफ्यूजन बच्चों को हमेशा होती रही है कि मैम आपने देखा होगा पहले ना हम विल और शैल, आई और वी के साथ हम शैल यूज करते थे, बाकी सबके साथ हम विल यूज करते थे। लेकिन अब शैल का जो यूज है वो खत्म हो गया है। मॉडर्न ग्रामर में शैल का यूज खत्म हो गया है। अब केवल शैल का यूज मॉडल वर्ब्स की तरह होता है। यहाँ पर जितने भी सेंटेंसेस हम बनाएँगे सब में आपको विल का यूज करना है। Will, will be, will have, will have been, क्योंकि शैल का यूज पहले होता था। गलत नहीं है अगर आप अभी भी करते हो तो, बट अब मॉडर्न ग्रामर में हम हर जगह विल का ही यूज करते हैं। शैल का यूज हम केवल मॉडल वर्ब के तरीके से करते हैं। तो वो जब हम मॉडल वर्ब्स पढ़ेंगे आपको तब बताएँगे। ओके, वेरी नाइस। चलिए, सो एफर्मेटिव में subject plus will plus V one plus object, subject plus will not plus V one plus object. तो विल शैल के साथ क्या लगेगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, शैल केवल मॉडल वर्ब्स की तरह यूज होगा, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना कि मैम शैल यूज करते हैं आईवी के साथ, बिल्कुल करते हैं, लेकिन अभी मॉडर्न ग्रामर में शैल का यूज खत्म हो गया है, विल का यूज हम ज्यादातर करते हैं। ठीक है, और शैल का यूज मॉडल वर्ब्स की तरह होता है। वेरी नाइस। सो बढ़ते हैं आगे एफर्मेटिव। हम फिर कल मिलेंगे, वी विल मीट टुमारो। अब आप लोगों को लगा मैम यहाँ पे शैल आना चाहिए था, गलत नहीं है, लिख सकते हो, लेकिन अब उसका यूज खत्म हो गया है। लैंग्वेज धीरे धीरे चेंज करती है अपने आप को, राइट? तो हमें उसी चीजें अकॉर्डिंग देखनी पड़ती है। So subject, then helping verb will, then meet verb की first form and then tomorrow. तुम फिसल जाओगे, you will slip. मैं तुम्हारे साथ क्रिकेट खेलूँगा, I will play cricket with you. Right, आपने देखा हमने आई के साथ भी विल यूज किया, हमने वी के साथ भी विल यूज किया और हमने यू के साथ भी विल यूज किया। राइट, नेगेटिव, तुम्हें कोई तंग नहीं करेगा, nobody will disturb you. तुम्हें कोई तंग नहीं करेगा, nobody will disturb you. कोई यहाँ दोबारा नहीं आएगा। देखो यहाँ पर आपको लगा होगा कि मैम आपने नॉट का यूज क्यों नहीं किया, हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि यहाँ पर कोई लिखा हुआ था कि कोई नहीं करेगा। तो जब हमने कोई नहीं के लिए एक वर्ड यूज कर दिया नोबडी, तो हमें नॉट का यूज यहाँ पर करना जरूरी नहीं है। ठीक है, कोई यहाँ दोबारा नहीं आएगा। Nobody will come here again. So जब आपने एक नेगेटिव वर्ड यूज कर दिया तो आप बार बार तो नेगेटिव वर्ड यूज नहीं करोगे ना। वह यहाँ दोबारा नहीं आएगा। He will not come here again. देखो जब यहाँ पर था कि कोई नहीं आएगा तो हमने नोबडी का यूज किया। जब हमने बोला कि वो यहाँ नहीं आएगा, he will not come here again. He will not come here again. Right, next interrogative. क्या वह बाइक से आएगा? Will he come on bike? क्या तुम जल्दी सो जाओगे? Will you fall asleep early? क्या वो आपकी बात नहीं मानेगा? Will he not listen to you? आ गया will shall का कॉन्सेप्ट समझ में? Very nice. आप कौन सा फोन खरीदोगे? Which phone will you purchase? आप यहाँ किसका वेट करोगे? Whom will you wait here? Again, किसका? Whom, WH word, then helping verb, then subject, then V1. आगे बात समझ में? ये वाली चीज को फॉलो करो, सारे सेंटेंसेस बन जाएँगे तुम्हारे। ठीक है, चलिए अब बारी आती है, चिंता मत करो, मैं तुम्हें इस काम की याद दिला दूँगा। Don't worry, I will remind you of this work. कौन माफ करेगा तुम्हें? कम से कम वो तो तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। Who will forgive you? At least he will never forgive you. At least he will never forgive you. Right, next one. बारी आती है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस की। फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस कोई भी काम फ्यूचर के अंदर चल रहा होगा। जैसे मैं खेल रहा होऊँगा, मैं गा रहा होऊँगा, मैं नाच रहा होऊँगा, लेकिन कब? फ्यूचर में। यस, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब विल बी का यूज होगा। किसका? विल बी का। क्लियर? और क्योंकि कॉन्टिन्यूअस है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ लगेगा आई एन जी। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ लगेगा I N G. Yes. So बाकी सब चीजें सेम, जैसे नेगेटिव है तो विल नॉट बी, ध्यान रखना, जैसे बिन के पहले ही नॉट लगा रहे थे वैसे ही बी के पहले ही नॉट लगेगा, बाद में नहीं लगेगा। विल सब्जेक्ट बी इंटेरोगेटिव में अलग अलग हो गया, सब्जेक्ट के बाद बी लगा है, ठीक है। Will subject not interrogative negative में नॉट के बाद बी, ऐसा नहीं है कि बी के बाद नॉट। और सब में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी क्यों? क्योंकि कॉन्टिन्यूअस टेंस है। आइए सेंटेंसेस देखते हैं। तुम्हें गुस्सा आ रहा होगा, you will be feeling angry.
वो इस वक्त सो रही होगी। She will be sleeping at the moment. तुम्हें तो शर्म आ रही होगी। You will be feeling shy. तुम मुझसे बात नहीं कर रहे होंगे। You will not be. See, subject नहीं आ गया, then helping verb और नॉट आया एंड then be आया एंड then verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी आया। राइट बच्चा पार्टी, वेरी नाइस। वह बहाने नहीं बना रहा होगा। He will not be making excuses. He will not be making excuses. वे लोग लड़ाई नहीं कर रहे होंगे। They will not be fighting. They will not be fighting. Clear? Very nice. अब क्या कल बारिश हो रही होगी? यस और नो वाला क्वेश्चन। अगेन विल पहले आ गया, then it, then be. Subject बीच में, देन बी, देन पहले हमारा हेल्पिंग वर्ब, है ना। क्या वह आज शाम को इवेंट में गाना गा रही होगी? Will she be singing? देखो सब्जेक्ट के बाद भी लगाया है, सब्जेक्ट के बाद में भी लगाया है और पहले विल लगाया है, राइट? एंड देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, सिंग के साथ ING. So will she be singing songs at the event in the evening today? Clear बच्चा? Very nice. अब बारी आती है फ्यूचर परफेक्ट की। फ्यूचर परफेक्ट में क्या होता है? चुका होगा, वो ये काम कर चुका होगा, वो खाना खा चुका होगा। मतलब हम यहां बता रहे हैं कि फ्यूचर में कौन सा काम हो चुका होगा, उसके लिए यूज होगा will have, will not have. Okay, will के साथ हैव, जैसे कॉन्टिन्यूअस में विल के साथ बी लगा, वैसे ही परफेक्ट में विल के साथ हैव लग रहा है। सिंपल, बाकी सब सेम। अब इसमें हर जगह जहां पे बी लगा रहे थे वहां पे हैव लगा देंगे, बाकी सब सेम रहे, बस कंफ्यूज मत होना, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद हैव लगेगा, नॉट के बाद हैव लगेगा, नॉट के बाद हैव लगेगा। Okay, yes, W H word, then will, then subject, then have. W H word, then will, then subject, then not, then have. तो जहां नॉट आ रहा है उसके बाद हैव लग रहा है, जहां नॉट नहीं आ रहा वहां सब्जेक्ट के बाद हैव लग रहा है, ठीक है, clear. So will have with all subjects. Questions देखते हैं। He will have missed the bus, उसकी बस छूट गई होगी। उसने गवर्नमेंट जॉब ले लिया होगा। He will have got the government job. तुमने कोई गलती की होगी। You will have made a mistake. आपने उसे फोन नहीं किया होगा। You will not have phoned him. See, you subject, then will, helping verb, then not, नहीं के लिए, and then have. Not के बाद हैव आया है, नेगेटिव है इसलिए।
उसने ये फॉर्म नहीं भरा होगा। He will not have filled this form. Rahul ने डांस नहीं किया होगा। Rahul will not have danced. Rahul will not have danced. Very nice. क्या कल उसे नींद नहीं आई होगी? Will she not have slept, uh, felt sleepy yesterday? Will, क्योंकि क्या आ गया ना, इसीलिए will subject से पहले आ गया। Then क्या आया? Not. Then क्या आया? Have. क्या उसने ये मूवी देखी होगी? Will she have seen this movie? क्या उसने ये मूवी देखी होगी? Will she have, देखो will पहले आया, फिर सब्जेक्ट आया, फिर have आया, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आई। ठीक है, तो परफेक्ट में तो थर्ड फॉर्म लगती है, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, है ना। बढ़िया। अब बारी है लास्ट की टेंस जो है future perfect continuous, and then video समाप्त। इसमें होता है वही समय के अकॉर्डिंग, जैसे से रहा होगा, यार वो दो घंटे से पढ़ रहा होगा, यार वो चार घंटे से सो रहा होगा, तो उस केस में will have been लग जाता है। और सिंस और फॉर तो ऐड हो गए, चाहे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो या फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो। So subject will have been, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट सिंस फॉर या फ्रॉम, देन टाइम। देखो नेगेटिव है तो विल के बाद नॉट ऐड करोगे, ऐसा नहीं है हैव के बाद नॉट ऐड करो या बिन के बाद। इंटेरोगेटिव में विल केवल आगे जाएगा, पूरा विल हैव बिन आगे नहीं जाएगा सब्जेक्ट के, केवल विल आगे जाएगा, then subject, then have, then been, then verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। इंटेरोगेटिव नेगेटिव में भी विल ही केवल आगे जाएगा, बाद में नॉट हैव बिन पीछे ही रहेगा। राइट राइट। डब्ल्यू एच वर्ड में डब्ल्यू एच वर्ड पहले आएगा, then will, then subject, then have been. Clear? Sentences देखते हैं। अगले साल मई में, अगले साल मई में हम इस कंपनी में दो साल से काम कर रहे होंगे। Next year in May we will have been. See, we will have been, will have been, shall have been लगता है इसमें। सो, आपको पता है अब हम केवल विल हैव बिन का यूज करते हैं। In this company for two years. See, पहले हमने लगाया सिंस या फॉर, ठीक है, एंड देन टाइम, यहाँ पे दिया हुआ है ना, सिंस, फॉर या from and then time. So हमने फॉर लगाया एंड देन टाइम टू इयर्स, क्योंकि ड्यूरेशन दिया हुआ था। मुझे लगता है वो 2017 से मेरी वीडियोस देख रहा होगा। I think he would have been watching my videos since 2017. So since 2017, क्योंकि पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है। क्लियर? चलिए अगले साल मई में हम इस कंपनी में दो साल से काम कर रहे होंगे। Next year in May we will have been working in this company for two years. मुझे लगता है वो 2017 से मेरी वीडियोस देख रहा होगा। I think he would have been watching my video since 2017. So ये सेम सेंटेंसेस थे और इसी के साथ हमारा आज का ये लेक्चर खत्म होता है। I wish and I hope आपको मेरा ये पूरा complete tense in one video अच्छे से समझ में आया होगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर इन केस आपको कोई भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपके डाउट्स वहां पर क्लियर कर दूंगी। प्लस इस वीडियो का पीडीएफ मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए डलवा दूंगी ताकि आप उसको ले सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी नहीं तो मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर इसका पीडीएफ शेयर करूंगी। सो आप टेलीग्राम Bhumika Chauhan नाम से है मेरा, उस पर जा सकते हैं और इसका पीडीएफ पा सकते हैं। Bye bye guys, take care and all the very best. Thank you.